जब से तुम मुझे मिले हो, मुझे परिशान किये जा रहे हो बड़े बड़े देशों में ऐसी छोटी छोटी बाते होती रहे जिसमें तीन चीजे होती थी प्रेमी प्रेमी का और उनकी मिलन की रामे रोडा अड़काने वाला तत्व आज भी बॉलविट की प्रेम कानियों में इसे फर्मूलों का इस्तमाल होता है कभी ये तत्व खलनायक के रूप में होता है कभी जाती, प्रदेश, उच नीच, गरीब, अमिर के रूप में है 1944 की रतन सुपर हिट थी जिसका नायका गोविन दा वैशे समाज का था तो नायका गोवरी राचपुत समाज की 1981 की एक दुझे के लिए की तमिल भाषी नायक और उत्तर भारती नायका के मिलन में भाषा के साथ प्रविश्वाद द्रोडान बन जाता है बॉबी के नायक नायका या मैंने प्यार किया के नायक प्रेम और सुवन के मिलन में अमिरी गरीबी बांदा बन जाती है और प्रेमियों को कड़े इम्तियम से गुजरना पड़ता है मुक्यधारा की निर्मातों का मानना रहा है कि प्रेमी प्रेमिका को मिलन से रोकने वाला तत्व जितना ताकत वर दिखाया जाएगा फिल्म के सफलता के मौके भी उतने जाधा बनेंगे मगर 25 सल पहले 20 अक्तुंबर 1995 को रिलीज हुई दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे ने इस फ्रेमिलों को हाशिये पर पटक दिया यह है ऐसी प्रेम कहानी थी जिसमें नायक नायक का की मिलन को उच नीच अमिरी गरीबी प्रदेश वाद जाती या धर्म रोकते नजर नहीं आते है उसमें नायका सिमरन का पीता बल्दो सिंग परंपरावादी है तो नायक राज का पीता धरमिर मलोतरा खूले विचारों का नायक नायक को मिलने से रोकने वाला तत्वा परंपरवादी पीता दिखता तो है मगर होता नहीं क्योंकि वो तो अंत में कहता है कि जा सिमरन जील अपनी जिन्दगी दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में नायक नायका को मिलने से रोकने वाला तत्वा हाला थे स्थीतिया है प्लेटफर्म पर दोड़ती नाई का गती पकड़ रही ट्रेन के दरोजे पर खड़ा नायक और सिनेमा हॉल में दम साथे बैटे दर्शक इस तरह से फिल्म में हालात अपने चरम पर पुछते हैं हालाकि इस क्लाइमेक्स से निर्देशक आदित्य चोपड़ा की पिता यस चोपड़ा नाखुष थे जिस तरह से इंगलेंड अमेरिका समेत विदेश में बसे भारतियों ने दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे को सिराको वल लिया वह हिंदी सिनेमा की दुनिया में अभूत पुर्व है यूरोब की खुब सूर्ती और पंजब की खेतों में लहराती हरियाली से लबरिश दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे ने बॉक्स ओफिस पर इत्यास रज दिया मुंबई के मराटा मंदिर में यह लगबग 22 साल तक लगातर दिखाई जाती रही इसने हिंदी फिल्मों का चैरा मौरा बदल दिया इस फिल्म के बाद अमेरिका इंगलंड और कनाडा में बसे पंजबियों को ध्यान में रखकर फिल्म में और उनके गाने बनाने का चलन चल पड़ा फिल्मों में सरसों की खेत लहराने लगया और गानों में पंजबी शब्त कुडी और खास मोगे पर आईए चानते फिल्म से जूड़ी दस खास बातों के बारे में पहला है फिल्म के लिए पहली पसंद नहीं थे शारुक, फिल्म दिल वाले दुलनिय ले जाएंगे के सबसे बड़े और लीड रोल के लिए शारुक अन पहली पसंद नहीं थे, डारेक्टर आद काफी समझाने के बाद आदित्य पिता की बात मान गए, लेकिन जब ये रोल शारुक को आफर किया गया, तो उन्होंने भी इतनी आसानी इसे स्विकार नहीं किया, इसके लिए आदित्य चोपड़ा को शारुक के साथ चार बार मिटिंग करनी पड़ी, तब जाकर उन्हों उन्हें फिल्म साइन किया, वैसे यदि शारुक नहीं मानते तो आदित्य की अगली पसंद से फली खानते, लेकिन शायद किस्मत इची को कहते है, इस फिल्म के जरिये शारुक खान को किंग ओफ रोमेंस का किताब मिलना था, दूसरा है फिल्म का फाइनल टाइटल कीरन ख जाएंगे किरन खेर ने सजेस्ट किया था, इस बात का जिक्र यश्राच फिल्म द्वारा पब्लिच की गई बुक आदित्य चोपडा, रिल्विस, दिलवाले दुलेनिया ले जाएंगे मैं आदित चोपडा ने खूद किया, उन्होंने लिखा है किरन जी को यह आइडिया 1974 में आई फिल्म चोर मचाई शोर के गाने ले जाएंगे, ले जाएंगे, दिलवाले दुलेनिया ले जाएंगे सुनकर आया था, जब मैंने उनसे यह आइडिया सुना तो मुझे काफी पसंद आया, और यह टाइटल फाइनल हो गया, वैसे टाइटल काफी लंबा था, ले फिल्म दिलवाले दुलेनिया ले जाएंगे में शारुकान पर फिल्म आया गया, मशूर पल्टन सिन एक हॉलिट फिल्म से प्रेडित था, साल 1993 में रिलीज क्लीट स्ट्वर्ट की अमेरिकन फिल्म इन दा लाइन ओफ फायर के एक सीन से पल्टन सीन इस्पायर था, फिल्म जेकी स्क्रिप्ट लिखने में आदिते चोपड़ा को केवल एक महिने का समय लगा था, इसके साथ ये भारतिय सीन एटियस की ये पहली ऐसी फिल्म थी, जिसने अपनी मेकिंग को भी प्रोड्यूस किया था, तकनिकी तोर पर तब ये उसे बिहाइंड द सीन के नाम से जान जो कि बॉलीड की सबसे बड़े शोमा ने राज कपूर से प्रेडित था, फिल्म में उनका पूरा नाम राजना था, जो कि 1973 की फिल्म बॉबी में रुशी कपूर के नाम से प्रेडित था, फिल्म के एक सीन में अनुपहम खेर शारु खान को अपने दादा परम दादा की पढ़ाई में नाकाम यह भी किस्ते सुनाते हैं, वो दरसल अनुपहम खेर के संगे अंकल के नाम है, जो कि वाकई पढ़ाई में कुछ खास अच्छे नहीं थे, यही वही पहली फिल्म थी जिससे मंदीरा बेदी ने बड़े परदे पर अपने अक्टिंग करियर की पढ़ा ने कैलिफोनिया के बेकर्स फिल्ब में हाल डेविडेंस के शोरूम में 400 डॉलर में खरी दी थी, पाच्छवा है अर्मान को यह फिल्म भी मिलते मिलते रहा गई, बिग बॉस फेम एक्टर अर्मान कोली को बॉलुइड का सबसे दुर्गबेशाली अभी निता मान चाता है, उन्होंने जितने फिल्में की नहीं है उससे कई जाधा ठुकराई है, या मिलते मिलते रहा गई है, जैसे के फिल्म दिवाना में शारुकान का रोल उनको मिल रहा था, लेकिन उन्होंने इंकार कर दिया, उसी तरह फिल्म दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में काजुल के किरदार सिमरन के मंगेतर कुलजित के रोल के लिए भी पहले अर्मान कोली से बात की गई थी लेकिन आदिशन वाले दिन परमित से टीबूट जीन्स और वेस्ट कोट पन कराए तो स्क्रीन टेस्ट में पास हो गई इसके बाद अर्मान की जगा परमित को फिल्म में कास्ट कर लिया गया मेंदी लगा के रखना गाने में काजल के लिए मनिश मनोतरा ने हरे रंग का सूट डिजैन किया लेकिन अदित चोप्र ने कहा कि पंजबी परिवारों में लड़किया लाल मरून या गुलाबी कपड़े पहनती है इसके बाद उनके सूट का रंग बदलना पड़ा इस फिल्म का एक मशूर गाना तुझे देखा तो ये जाना असनम गुड़गाओं में शूट किया गया था अभी भी दूसरी बार आपका एक आपने सिंबुल से बात की है क्या लग रहा है कुछ समझ पा रहे हैं सिंबुल या फिर वही गेम में वो करती जा रहे है अभी जो कनवर्सेशन हुआ सुंबुल समझ पाती है सब लेकिन प्रोब्लम से इतनी सी है कि 18 साल मैंने इसको जिस तरीके से पहला है जिस तरह से उसको कहानिया सुनाई है हमेशा अच्छी बाते बताई है तो 18 साल की जो तर्वियत है ना उसको मैं जाके कुछ बोलता हूँ तो वो 18 साल की सीखी हुई चीज़े एक दिन में कैसे चेंज कर पाएगी अच्छा वो करना भी चाहती है वो एक दो दिन उसका असर दिखता भी है लेकिन फिर क्या होता है फिर वो चारो तरह से लाइन अप होके बार बार उसको वही कंवर्सेशन वही कंवर्सेशन हम तुमारे हैं ऐसा है वैसा है तो सीदी बार 24 गंटे जब आप किसी तरह की चीज़े करोगे तो फिर से वो डैवट होती है और सबसे बड़ी बात है कि उसको वही तक यही समझ में नहीं आ रहा है कि वो लोगों की दोरह यूज हो रही है उसको यह लग रहा है कि मैं अपनी फ्रेंशिप निभा रही हू लेकिन उसके बावजूद भी चुकि अभी तक वो जैसी गई थी वैसी ही है इस बात का मुझे फखर है कि कम से कम उसने औरों की तरह बाकी चीज़े नहीं सीखी कर रहे हैं उनसे इंटराक्शन कर रहे हैं उनका भी करना कर यह है कि सुंबल छोटी है वो मना इसलिए करना की नहीं समझ पा रही है कैसा गेम सुंबल का आपके देखिए रही बात इमली की तो इमली ने उसको नो डाउट बहुत बड़ी सक्सेस दी है और आज उसके पूर बिग बॉस का फॉर्मेट बिल्कुल अलग है हम लोने चुकि बिग बास फॉलू नहीं किया था ना सुंबल ने कभी देखा रहा ना मैंने कभी देखाता था तो मुझे भी यहीं लगाता कि बीग बॉस में लोग एक दूसर西के प्रतिस आजिश करते हैं हटाते हैं डराते आगे बढ़ते हैं पर मुझे ये नहीं मालूम था कि मतलब आप ट्रॉफी के लिए किसी के करेक्टर असेजिनेशन तक पहुंच जाओगे और जब ये बाते बार बार होने लगती हैं तो किसी भी बच्चे की जो नैशुरलिटी है वो खतम हो जाती है और आज वही है कि आज उसको अजीब सा लग रहा है कि ये सब हो क्या रहा है मेरे आसपरोस तो मेरे को अब लग रहा है कि मुझे हलाकि मैंने उसको बेजा था वहां सीखने के लिए चुकि वो निगेटिविटी उसकी जिन्दगी में कभी थी नहीं तो सीखने के लिए बेजा था उसको मैंने और संबुल का जो ग्यारेक्टर जिस तरीके से सभी देख जाता है लेकिन कुछ लोगों के रहो से कुछ प्रक्ति की देखने की देखने की मेंजर्या केंग हो जाता है आपका इस को कहरा हूँ देखिए मैं उसी बात को आपको कह रहा हूँ कि सुंबुल ने फस जे से लेकर आज तक अपने आपको क्लियर रखा है हर जगा उसने साफ साफ कहा है कि मेरा शालीन के साथ महज एक दोस्ती का रिष्टा है जो डेवन से कहती है आज तक उसी पे अड़ी हुई है अब एक बात बताईए अप हर बेक्ति का बाडी जिस्चर अलग होता है हर बच्चे की सोच अलग होती है मैं आपको पहले भी बोले चुका हूँ कि सुंबुल का मैं सिंगल पैरंट हूँ तो मैं मा भी हूं उसकी बाप भी हूँ तो उसके अंदर जो एक टश होता है जेंडर का वह उसक साथ बहुत गलत होगी और उस दिन वीकेंड के बार पे जिस तरह से सारे घर वाले उसके पीछे पड़ गये थे मतलब करीब आदे घंटे कंटीन्यू एक लड़की को तार्गेट किया जा रहा था कि तुम हैसी हो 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 तुम ह पैनिक हुई एक बार जब मेरे उपर अर्चना ने बात की थी और एक बार और उसे पहले कोई लडायी हुई थी पैनिक होने पर वो फिर आपक होड़ेती है और उस दीर वही कोशिश हो रही थी कि ये पैनिक होकर बोल दे कि हां ये है लेकिन मैं सरूब करता हूँ अपनी बेटी को उसके patience को कि इतना होने के बाद भी pressure होने के बाद भी वो अपनी बात प्याड़ी रही और last में इस पूरे subject को अलग ही करना पड़ा कि okay लेकिन हुआ क्या उसके बाद जैसे weekend का बार खतम होता है again फिर वो ही चाल अब वो कैसे certification दें में को समझ भी नहीं आ रहा है वो सिंबुल क्या करें अपने माथें पे लिख दे हर तरह से शानीन आके उसको clear भी उसके सामने बोल रहा है कि हाँ बेटा हमारे बीच में कुछ भी नहीं है और वो भी कह रही है कुछ भी नहीं है लेकिन उसके बावजूर भी फिर वही एक target और बार बार मैं उसकी जिद्धी नरग बना दूँगी मैं ये कर दूँगी मैं वो कर दूँगी डेव फसे लेकर अभी तक एक 19 साल की लड़की से आप इतना घबरा क्यो रहे हो वो अपना गेम क्हेल लाई है शानती से आप अपना गेम खेलो उसकी खलती ये है कि उसने आपको अपना मान लिया हम उसकी घलती कहूंगा क्योंकि आपको यादोगा किसी मैं पूछा था शायद शेखर सो बनने क्या आपके दिल के जिकर के तक्ड़े कौन है, तो उसने बोला था शालीर और टीना, तो उसने आज तक वह बात रखी हुई है तो आप लोगों को सोचना चाहिए, कि अगर उसने आपको अपने जिगर का तुकड़ा कहा है, और आज भी वो आपके साथ खड़ी है, तो आपको भी एक बड़े की तरह उसका साथ देना चाहिए, उसको यूज नहीं करना चाहिए, इस तरह से. तो आपको अपने जिगर की बाता है, तो आपको यूज नहीं करना चाहता है, शायद लोगों को नहीं मालूम होगा, विकेंड के वार के बाद मेरी तवियर बहुत जारा खराब हो गय थी, मेरा ब्लेट पेशर बहुत हाई हो गया था, और मैं अलेडी, मैं ब्लेट पेशर का जाद आलिए गया, मैं ICU में था, और ICU में था, है और मैं शायद मेरी एटी बता रही है, मुझे बिल्ल को पता नहीं की दावाईज। की बज़ा से मैं 빨ण कौन्शेस था, और मना ड़ा थो, क्या हो रहा तो वह बेटी बता रही थी कि आप बार-बार संबूल बोल रहे थे तो दैन उसने मैनेजर से बात करी कि किसी पी तरह से संबूल को बुला लो ताकि पापा उससे बार मिल ले पापा ठीक हो जाएंगे अब उनके बीच में क्या बात हुई मुझे कुछ भी नहीं करी कि उसके बाद फिर मैं ऑस्पिटल में रहा मुझे कुछ भी नहीं पता दैन जब मैंने थोड़ा जब नौर्वाल हुआ मैं उसके बाद मैंने देखा कि प्रोमो में मेरी आवाज आ रही है तो मैंने सानिया से पूछा बेटा क्या है तो बोले पापा जो आपने फोन प पापा फिर मुझे खुद बहुत अजीब लगा इस्पेशली दो शब्दों के लिए एक जो पर्टिकॉलर शब्द पे बहुत हाय तौबा मची हुई है कि मुझे लात मार देना और एक आउकात तो मैं एक बात तो कहूंगा कि बेटियां सबकी साजी होती है और मैं किसी ब मैं दो बार बिग बास में आया हूं और दोनों बार मेरी आवास आप तक पहुंची है पर इस बार मेरी आवास के साथ सबसाइट सब्टाइटल चलना था क्यूं क्यूं क्यूंकि आवास मेरी क्लियर नहीं आ रही थी उन्होंने लिक लिक के बताया है कि मैं क्या बोल रहा ह शायद आपको समझ में आ गया होगा कि मैं उस वक्त किस हालत में था और इन दो पर्टिकुलर शब्दों के लिए मैं नेशनल टीवी पे या आपके सामने मैं उन दो शब्दों के लिए छ़मा मांगता हूँ क्योंकि मैं हमेशा women empowerment की बात करता हूँ लड़कियों की बात करता हूँ मेरी कवताओं में भी subject लड़किया ही होती है तो मैं किसी लड़की के बारे में जान बूच के ऐसे शब्द तो नहीं बोल सकता और इसके लिए मुझे माफी मंगने में कोई भी शरम नहीं है क्योंकि ये लफ्स मैंने ना तो कभी बोला चाहे हैं और ना मैं अपने बेटियों कभी सिखाया है unconsciously हो सकता है मेरे मुझे निकल गए हूँ उसके लिए मैं छमा मांगता हूँ लेकिन एक बात और कहना चाहूँगा और especially इसली टीना की मम्मी से देखिए एक मेरे शब्द से आप कितना आहा थी आप के आँक से आसू निकले तो आपने कभी सोचा कि डेवन से लेकर आज तक मेरी बेटी के लिए टीना ने कौन कौन से शब्द इस्तमान ली किये कभी लगा आपको कि एक बंदा जो सिंगल पैरेंट है जो मा भी है बाप भी है उसके दिल पे क्या बीट रही होगी कम से कम आप बड़ा दिल दिखाकर एक बार मुझको फोन करके बोलती कि मेरी बेटी ऐसा बोल रही है उसके लिए च्छमा और मेरे एक शब्द से हाहा कार मज़ गया है तो ये तो मेरे को हला कि मैं अपने आपको जस्टिफाई नहीं कर रहा हूं कि ये शब्द बोलकर मैं इसको जस्टिफाई करूं नहीं ये शब्द गलत है और मेरी शब्द कोश में ये शब्द नहीं थे unconscious unconscious हालत में मेरे साथ ये हुआ है उसके लिए मैं छमा मांगता हूँ लेकिन जिस तरह से आज भी इतना होने के बाद भी आपकी बेटी, मेरी बेटी का वो लगी कि मैं इसका जीवन नरक कर दूँगी तो मेरे को लगता है कि मैं एक शब्द के लिए आके माफी मंग रहा हूँ तो आपको पचास दिन के हर शब्दों के लिए माफी मंगना चाहिए तो आपसे ये भी जानना चाहेंगे हाँ हाली में हमने देख़ा ठीना कि मैंने और भी बहुत सारे गरा लिए है वीडियो के जरी जहां उन्होंने का है हाँ मैं इस पे कहना चाहूंगा सबसे पहले तो मैं कलर्स का एंडे मॉल का बिग बॉस का और सल्मान खान का दिल से शुकरिया आदा करता हूँ क्योंकि उन्होंने आउट आफ दवे जाकर एक पिता की भावना को समझा और मुझे मौका दिया पर यह बाइस होना नहीं है क्योंकि उन्हें भी दिख रहा था कि एक 18 साल की लड़की अंदर आई है और वो बहुत कन्फ्यूज हो गई है क्योंकि जिस तरह से उन्हें ने उसके बारे में देखा था, इंबली में देखा था इस्टार परिवार में देखा था, वो वही चाह रहे थे कि बैसी रड़की हमारे आया और धमाद मचाए लेकिन अंदर आने के बारे वो सारी चीज़े जो बदली है ना और उसे जिस तरह से उसका जो पूरा करेक्टर चेंज होने लगा तो उनको भी चिंता दी कि बच्ची के बारे में इस तरह की चीज़े बाहर न जाएं इसलिए उन्होंने मुझे चांस जिया अगर इस तरह की चीज़ मेरे ख्याल से अगर किसी और के साथ भी होती और उसके पैरेंट्स बोलते रिक्वेस्ट करते तो मुझे लगता है कि बिग बॉस इतने क्या कह सकते है काठोर नहीं हो सकते कि वो चांस नहीं देते तो अगर आप उनसे रिक्वेस्ट करते तो बिग बॉस उनकी भी बात मानते लेकिन वहाँ पे वह सारी चीज़े जो हो रही थी वो सुंबुल के साथ हो गई और रही बात तीना की तो टीना बहुत EXPERIENCED है पंदरा बीस साल का EXPERIENC उसको और सुंबल मह need 2 साल का EXPERIENC उसको और और भी बहुत शब्द कहें उन्होंने मैंने टीना की मम्मी की पूरा कनवर्सेशन सुना है कि मैंने गालियां बखी है पता नहीं क्या क्या तो देखे मैडम मैं बता रहा हूं कि मैं उस प्रकति का इंसान ही नहीं हूं क्योंकि हमने तो शाद बजपन से यह पढ़ा है कि यत्र नारी पूजयंते तत्र रमंते देवता जहां पर नारी की पूज़ा होती है वाँ देवता बसते हैं तो मैं तो खुद उसी हिर्दा का इंसान हूं मैं तो हमेशा बेटियों को सर पर लेके चलता हूं तो मैं ऐसा तो कभी कहने सकता हां अगर डेवन से लेकर आज तक अगर मेरी बेटी ने एक भी लव किसी के भी बारे में कहा होता या एक भी ऐसा शब्द जो शायद आपको बुरा लगता एक भी शब्द आप बता दीजिए मैं आपके चरणों में लेड जाँगू लेकिन आप मेरी बेटी के संस्कारों पर आवाज उठा रही है तो कम से कम पूरे एपिसोड एक बाद दिल से देखिए और एक मा की तरह देखिए फिर आप बताएगे फिर आप जो कहेंगी वो मानने को तेग्यार हो सबसे कहले यह जानना चाहेंगे संबुल का गेम आपको कैसा लगा है विकॉस विल अपीना गेम तो अच्छा लग रहा है अभी कुछ दुन उसे फोड़ा साइट चल रही है तो हाँ, इस कोई गोड आगे ओर इच्छा होगा फिल डंज तो हाँ,स्यार सबस्ट्टा आपको कैसाग मुझा और अखे मैं उस्माने के का वोड़ा मतंता है बगवालने कोड़ा समयघार में जिएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएm हम्न ने व्हेंस दोस्तने면 나올 है कि आपकरिशन हो उन शवLo स्समाओगी आपको टो सेप्सक्राइब कोड़िए रहनी मथक्राइब झासथ है, यह रहनी मोस्त बहुत आपक विन पोट सारस्ट करने अपड़ा है इन डिए करिगे हैं और फिए नियूंगे और किष्छाओन क्या ओलगी ता-टा कि अगरे कि आटाटा इस दिए कुछ नहीं हुआ यह तरह भी नहीं है ौशरा रायिया, किया अजी कभी ने नहीं सिहता है इसमolog mesmo भाना में विले का है बनाते है ऐया है दो इस बना तो नहीं अजीड लेहे चली में remember आपके जो पापा ने जो भी बोला जो भी कहा वो सब सही था को बोला हो जो सबस्तर सकति की था से जो भीकρη मेरे जो को ुप मोगर था जुछ झानि लिए घुत आ गना मेरे ट्ड़ता वारा खती हिर जो भीके अलता यह भी कांड़ था साभल समूश्सल ने बर्र सुनन जोने ज़िफ लए तान मुझाएव था। वो अच्छ भोग भूष से पारें थे मैं अच्छ बोल करों होती हुआ जसे नियु करो अपने सुना होगा तो उस टाइम मेरे पा öl्रह में इन बात करवाने वाली हुआ है वर देठके मुझे बहुत बुरा लगा आपस पापा भूल नहीं पा रहे थे? मैं बात कर ते कर ते पापा सो जा रहे थे? तो, I just did what I felt right तो बस इस इन भलो नहीं भी आजल हमें हमेशा से देखा यह दिखा है कि जब्या जब इंड बीग बाइशन के साथ कहा जाता है क्या आप दूख सकते है आपको बुलाया जाता है किया आप जाना पसंद करेंगे और अगर जाते भी है किस तडिरिके से आपका इंटुराक्शिन करना पसंद करेंगे अगर ऐसा कुछ दिन कैसे ऐसी मोंका आता है और सारे लोग आते हैं तो मैं इस्पेशली टीना की माद से तो जरूर इंट्रेक्शन करना चाहूंगा और उनको बताना चाहूंगा कि शायद उन्होंने जो भी कहा है हो सकता है उनको मेरी बात सुनने के बाद अपनी गलती का एहसास हो आज जो वो मेरी बेटी के संसकारों पे आवाज पैनिक भी हो गई उसके बाद विजूद भी उसके मुझसे एक लवज नहीं निकला और जबकि मैं जो अपने आपको बहुत समझदार कहता हूं सबको सिक्षा देता हूं यह सब देखने के बाद मेरे शब्द गलत हो गए तो हैर सब बेटी के उसको तो नहीं बदल पाया क होई लेकिन इस बुरे माहल ने मतला अंकॉंशसली मुझे थोड़ा सा बदला और यह दो गलत शब्द निकले मेरे मुझसे और इसके लिए तो मैं गिल्टी रहूंगा जाए लिए तो मैं आपसे जाना चाहेंगे आए जाए यह वह दो एक एसा घर है जसमें आप इतने तन और इतन ही लोगों के साथ रहते हैं कही ना कही इतना बद नहीं इतना बद गर पातना है जाए गर हम नहीं आपसे रहते हैं इतना बद के साथ आएक पैसे लोगों के लिएंगा आपसे लिए नहीं सुनुँगा ए साथ ही तो में और नहीं छालीन दिखा रहे हैं क्या कुछ आप कहना चाहाऊगे, कि यह सब चीजे कितना थिखानी चाहे हैं ऑफ़ दिखान करना चाहें? तो, तीक है कि अगर बूलोंगे कितना थिखाना चाहे है टो पूछ सुनेगा तो नहीं, तुछ सुने मात तो नहीं सुने का नहीं, first off और मैं कभी भी ऐसे मोगाल में नहीं रहे इतना टॉक्सिसिटी इतना लड़ाई इतना जगड़ा मैं देखते हूं तो मुझे भी बुरा लगते है कि हाओ के लिए वहां तो वही देखे मुझे प्रॉट फिल होते है कि अधिस मेरी बहन सर्वाइब तो कह रहे है इवन दो इतना शातिर चल रहे है उनकी लाइफ में हुआ होगा है हमारे साथ नहीं होगा है एक चीज़ और बुल्ला चाहूंगा मैं कि अभी बीच में कई लोग अब्दू से उसको कंपेर कर रहे थे कि 19 साल का अब्दू भी है 18 साल की संभूल है और दोनों में किता डिफरेंस है तो यहां पर मैं आपको बता दूँ कि अब्दू ने जो संगर्श किया है वो किसे नहीं किया उसने सालक पे खड़े कोई गाना गाया है पैसे बटो रहे हैं सब्जी बेची है हर वो चीज़ किया है जहां निगेटिविटी होती है पना लिए कितना सुना होगा उसने पर म यहीं वज़ा है जो आज वो बिल्कुल सीरी सालक उसने निगेटिविटी अपनी लाइव में देखी ही नहीं है तो अगर आप जो अब्दू से उसको आप कंपेर करते हो तो कंपेर एजवाइज मत करिए कि अब्दू का एक्स्ट्रीम है उसने जो संगर्श किया है उसके यह तो है साफ उसको और संबूल का संगर्श अलग है तो उसके जीमन को थोड़ा सा सही लाइन पे लाने के लिए थोड़ा सा दुनिया से परिचे कराने के लिए बिग बॉस में ले गया था मैं उसको और लेके आया हूं और वो सीख भी रही है और जब वो बाहर आएगी सारे एपिसोड देखेगी तो शाइज जिन्दीकी को जादा सा समझ जाएगी लेकिन हाँ थोड़ा सा अपने डाउंस चल रहा है पर मेरा सिर्फ यह था कि अगर आपको जीतना है आप अपनी लाइन बड़ी कीजिए ना प्लीस दूसरे के लाइन क्यों मिटाते हो और संब को जीताएगी आप से चाहिएगे बड़ी के बड़ी के लिए पर लिए कुछ बताना चाहिएगी क्या उन्कों कुछ टुप्स आपने लिए पर लिए पर लिए कुछ बताना चाहिएगी I don't think बताना चाहिए Because sisters and sister they always are both friends They always share something or the other I'll see the thing is that I have a lot of people we are like totally different personalities Youragdacia के लिए पर लिए-फरी जादा से जादा हमाने क्यात मिज़न वाली लिए consig आड़ना करने गाली Aby ho來到 पर सादीमे थिए मै थूरहाँ बतीम आप सकिति ह reflection But in passing abh 5 Ital Kaurd coveragevisorawkcell वार बार शालिम का एकी चीज बोलना, सौंधरिया के साथ यह है, वह है रिलेशन्स, अब क्या जाहेंगे गेम के लिए लोग कितना कुछ किस को टार्गेट करते हैं, क्योंकि हमने दो तीन सवार जितनी भी रबता कर्टेस्टिंग आयों को पूछा है कि सबसे गेम प्लानर क प्लानर के लिए तेना या शालिम की बात आईए, तेकि ये, नो डाउट गेम प्लानर तो हैं दोनों, और सबसे बड़ी बात यह लगती ही मेरे को कि आप एक साथ इतने चेहे लेके चल कैसे पाते हो, मैंने तो ऐसे इंसान आस तक नहीं देखे, मतलब आप इतना कुछ होन में के बाद, आप संबूल के पास फिर जा रहे हो, उसको फिर से आप सारी पुरानी चीजों का वास्ता दे रहे हो, कि हमारा तीन का बॉंड है, संबूल कह रही है कि हमारा कोई बॉंड नहीं है, उसके बावजूद आप टीना से प्लान कर रहे हूं, दैन आ बोला, मैं पा प्कून देगा और रही बात गौतम की तो नो डाउट गौतम के साथ भी बहुत गलत हुआ जिस तरह से शालीन सब्डारिक के साथ पहले बातें करी और उसका जाहारा महाल बनाया और इसके बाद सब María रेघ्धिक मैज्ग जुड़े उसके शालीन ने वहाँ भी गेम खेला, तो आज जो भी बाहर निकलेगा, वो कहेगा, वो अंदर भी कह रहे हैं सब लोग, कि सब जानते हैं कि शालीन और टीना जो है, बहुत बड़े गेम प्लानर हैं, और दुरभाग्य से, मेरी बेटी उन्हें के दोनों के बीच पास गई, के लिए रहेगी तो हमारे पास आईगी, तो ये जो हो रहा है ना, इसके लिए मैं थोड़ा सा परिशान हो गया था, और at last, मैं तो ये भी कहना चाहता हूं उसके तमाम फैन से, ये बात शायद कोई पैरेंट नहीं कहेगा, मैं कह रहा हूं आज, कि जिस तरह की चीज़े चल लए हैं, मैं आप तमाम फैन से ये रिक्वेस्ट करता हूं, कि सुंबुल नॉमिनेशन में आईए है, और अगर आप उसको वास्ता में बहुत प्यार करते हैं, तो प्लीज वोट मत किजिए, मैं चाहता हूं कि वो एविक्ट हो जाए, बाहर आ जाए, क्योंकि ये गेम इनकी वज़ा से, मैं अपरी बेटी निए खोना चाहता हूं, उसकी मासूमियत निए खोना चाहता हूं, एड लास्ट मैं सुंबुल के सारे फैन से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, मैं जानता हूं कि आप उसको बहुत प्यार करते हो, आल ओवर वल्ड से बेर पास फो सुंबुल के सारे फैन से, जो वर्ल वाइड हैं, इंडिया में हैं, और वो तमाम लेडिस जो उसको अपनी बेटी की तरह मानती है, बेहन की तरह मानती है, इस बार सुंबुल नॉमिनेट हुई है, प्लीज आप उसको वोट पत कीज़ेगा, मैं चाहता हूं कि वो अभिक् सिखाने के चक्कर में, हमारी बेटी कहीं खो जाए, उसकी जो बबलीनेस थी, उसका जो चहकना था, वो सब खतम हो जाए, तो मेरी एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको सही लगे हो सकता है, मेरी बात आपको गलत लगे, कल से फिर मैं आप लोग के निशाने पर आजाओं, को आप भी खुश हो जाएंगे और मैं भी, क्योंकि एक गेम के लिए आपनी बेटी निए खोना चाहता है, अपको लगता है कि कोई ऐसा है कि संबूल जो संबूल का साथ देना चाहता है, और अभी भी संबूल गेम केल सकते हैं, तो संबूल जो बार बाहर आने की बात कर रह लो हो गई थी हलकासा, उसने टीना से अपने दिल की बाद शेयर करी, कि दीदी मुझे नहीं रहना है, बाहर जाना है, टीना ने इस बात को एक फ्रेंडली समझती उसको संझाती, नहीं उसने ऐसा नहीं किया, उसने इमेडियेट, जब नॉमिनेशन टास्क चला था, वहां नहीं आना चाहती है, लेकिन कहीं न कहीं वो अपने आपको बहुत अकेला महसूस कर रही है, और वहां पे रही बात अब उसका साथ देने की बात, तो ठीक है, वो जिसके बाद भी साथ लेने चाहती है, ये लोग उसको लेने ने दे रहे हैं, बार बार काट के अपने पास ले आते हैं और फिर बाब में क्या बोलते हैं कि हमको पांच मिनट दिए ती शालीन से बात करने के लिए और जब से ये विकंड का बार हुआ है संबुल उनके पास गई नहीं है लेकिन अभी भी उनके बीच का टॉपिक संबुल ही है तो आप समझ सकते हो कि तीना क्या कह रह है और मुझे लग रहा है कि आगे सब अच्छा होगा जाने शारुक खान काजल स्टार फिल्म दिल वाले दुलनिया ले जाएंगे की कहानी और साती जाने फिल्म से जूड़ी पाच रोचक बाते हिंदी फिल्मों की दुन्या में हर दोर में प्रेम कहानियों पर फिल्म में बनती रही है 1930 के दशक में देवदास की सत्दर्षकों की एक पीडि ने असतफल प्रेमियों की पीडा मसुस की 1932 में सिनेमा के बोलने के साथ अधी प्रेम कहानियों का गल्या, थिकून यह खाका बन गया था जिसमें तीन चीजे होती थी प्रेमी प्रेमी का और उनकी मिलन की राह में रोडा अड़काने वाला तत्व आज भी बॉलुट की प्रेम कानियों में इसे फर्मूलों का इस्तमाल होता है कभी ये तत्व खल नायक के रूप में होता है कभी जाती प्रदेश उच नीच गरीब अमिर के रूप में है 1944 की रतन सुपर हिट ती जिसका नायका गोविन दा वैशे समाज का था तो नायका गोरी राचपुत समाज की 1981 की एक दुझे के लिए की तमिल भाशी नायक और उत्तरभारती नायका के मिलन में भाशा की साथ प्रविश्वाद द्रोडान बन जाता है बॉबी के नायक नायका या मैंने प्यार किया के नायक प्रेम और सुवन के मिलन में अमेरी गरी भी बांदा बन जाती है और प्रेमियों को कड़े इमत्यान से गुजरना पड़ता है मुक्य धरा की निर्मातों का मानना रहा है कि प्रेमी प्रेमिका को मिलन से रोकने वाला तत्व जितना ताकत वर दिखाया जाएगा फिल्म के सफलता के मौके भी उतने जादा बनेंगे मगर 25 सल पहले 20 अक्तुंबर 1995 को रिलीज हुई दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे ने इस फ्रेमिलो को हाशिये पर पठक दिया यह है ऐसी प्रेम कहानी थी जिसमें नायक नायक का की मिलन को उच नीच अमिरी गरीबी प्रदेश वाद जाती या धर्म रोकते नजर नहीं आते है उसमें नायका सिमरन का पीता बल्दो सिंग परंपरावादी है तो नायक राज का पीता धरमिर मलोतरा खूले विचारों का नायक नायक को मिलने से रोकने वाला तत्वा परंपरवादी पीता दिखता तो है मगर होता नहीं क्योंकि वो तो अंत में कहता है कि जा सिमरन जील अपनी जिन्दगी दिल वाले दुलनिया ले जाएंगे में नायक नायक को मिलने से रोखने वाला तत्वा हाला थे स्थीतिया है। प्लेटफर्म पर दोड़ती नाई का गती पकड़ रही ट्रेन के दरोजे पर खड़ा नायक और सिनेमा हॉल में दम साथे बैटे दर्शक इस तरह से फिल्म में हालात अपने चरम पर पुछते हैं। मुंबई के मराटा मंदिर में ये लगबग 22 साल तोग लगातर दिखाई जाती रही। इसने हिंदी फिल्मों का चैरा मौरा बदल दिया। इस फिल्म के बाद अमेरिका, इंगलंड और कनाड़ा में बसे पंजबियों को ध्यान में रखकर फिल्म में और उनके गाने बनाने क चलन चल पड़ा। फिल्मों में सरसो की खेत लहराने लगया और गानों में पंजबी शब्द कुड़ी और मुंडे ऐस्याम हुए कि सत्या जैसी फिल्म में मराटी परिवर से अपने यह होने वाली शादी में गवाया गया, सबने में मिलती है ओ कुड़ी। इस फिल्म की क चोपड़ा इस फिल्म में टॉम क्रूस को बत्तोर लीड कास्ट करना चाते थे, उस वक तक फिल्म का नाम दब्रेवेट विल टेक दब्राइड रखा गया था, लेकिन आदित्य की पीता यह चोपड़ा की दिमाग में कुछ और ही चल रहा था, चुकि फिल्म रोमेंटिक और भारते दर्शकों के लिए बनाई जानी थी, इसलिए वो चाते थे कि टॉम की जगा शारुक को कास्ट किया जाए, काफी समझाने के बाद आदित्य पीता की बात मान गये, लेकिन जब यह रोल शारुक को आफर किया गया, तो उन्होंने भी इतनी आसानी इसे स्विकार नहीं किया, इसके लिए आदित्य चोपड़ा को शारुक के साथ चार बार मिटिंग करनी पड़ी, तब जाकर उन्होंने फिल्म साइन किया, वैसे जदि शारुक नहीं मानते तो आदित्य की अगली पसंद सेफली खानते, लेकिन शायद किस्मत इसी को कहते है, इस फिल्म क जरिये शारुक खान को King of Romance का किताब मिलना था, दूसरा है फिल्म का final title किरन खेर ने दिया, फिल्म का नाम पहले The Brave and Will Take the Bride रखा गया था, लेकिन अपने जमानी की मशुर अदाकर किरन खेर को ये नम सही नहीं लग रहा था, उन्होंने आदित्य चोपड़ा सही से बदलन ले जाएंगे मैं आदित चोपड़ा ने खूद किया, उन्होंने लिखा है किरन जी को ये idea 1974 में आई फिल्म चोर मचाईशोर के गाने ले जाएंगे ले जाएंगे दिलवाले दूलनिया ले जाएंगे सुनकर आया था, जब मैंने उनसे ये idea सुना तो मुझे काफी पसंद आया और ये title final हो गया, वैसे title काफी लंबा था लेकिन दर्शकों को ये फिल्म इतनी पसंद आई कि लोगों ने इसको शौर्ट में DDLJ कहना भी शुरू कर दिया, खास कर उस वक्क के युवाव में दिलवाले दूलनिया ले जाएंगे की जगह DDLJ कहने का ही चलन था, तिस फिल्म की निर्मा निर्दिशक आदिते चोपड़ा ने जब ये फिल्म देखी तो इंस्टुट का उन्हें वो सीन याद रहा गया जिसमें एक एक एक्टर की गल्फेंट जा रही होती है और वो उसे टन होने के लिए कहते है, बाद में DDLJ में उन्होंने इसी सीन से फिल्म थी जिसने अपनी मेकिंग को भी प्रोड्यूस किया था, तकनिकी तोर पर तब ये उसे बिहाइंड द सीन के नाम से जानते है, आदिते चोपड़े के छोटे भाई उदे चोपड़ा फिल्म में उनके असिस्टन थे, जिने मेकिंग रेकॉर्ड करने के जिम्मेदार फिल्म में उनका पूरा नाम राजनत था, जो की 1973 की फिल्म बॉबी में रुशी कपूर के नाम से प्रेडित था, फिल्म के एक सिन में अनुपहम खेर शारुखान को अपने दादा परम दादा की पढ़ाई में नाकाम ये वी किस्से सुनाते है, वो दरसल अनुपहम खेर क के संगे अंकल के नाम है, जो की वाकई पड़ाय में कुछ खास अच्छे नहीं थे, यही वही पहली फिल्म थी जिससे मंदीरा बेदी ने बड़े परदे पर अपने अक्टिंग करियर की शुरुआत की थी, फिल्म में पहली शारुखान की फेमस लेदर जैकेट उदे उन्होंने जितने फिल्में की नहीं है, उससे कई ज़्यादा ठुक रही है, या मिलते मिलते रह गई है, जैसे कि फिल्म दिवाना में शारुखान का रोल उनको मिल रहा था, लेकिन उन्होंने इंकार कर दिया, उसी तरह फिल्म दिल वाले दुलनिया ले जाएंगे में पेले अर्मान कोली से बात की गई थी लेकिन ओडिशन वाले दिन परमित से टीबूट जीन्स और वेस्ट कोड़ पर्ण कर आए तो स्क्रीन टेस्ट में पास हो गई इसके बाद अर्मान की जगा परमित को फिल्म में कास्ट कर लिया गया मेंदी लगा कि रखना गाने में चुर गाना तुझे देखा तो ये जाना सनम गुडगाओं में शूट किया गया था जाने शारुक खान काजल स्टार फिल्म दिल वाले दुलनिया ले जाएंगे की कहानी और साती जाने फिल्म से जूड़ी पाच रोचक बाते हिंदी फिल्मों की दुन्या में हर दोर में कहानियों पर फिल्म में बनती रही है 1930 के दशक में देवदास के साथ दर्शकों की एक पीड़ी ने अस्टफल प्रेमियों की पीड़ा महसूस की 1932 में सिनेमा के बोलने के साथी प्रेम कहानियों का उत्रीकोन ये खाका बन गया था जिसमें तीन चीजे होती थी प्रेमी प 144 की रतन सुपर हिट थी जिसका नायका गोविंद वैश्य समाझ का था तो नायका गोरी राचपुत समाझ की 1981 की एक दुझे के लिए की तमिल भाषी नायक और उत्तरभारतिय नायका के मिलन में भाषा की साथ प्रविश्वाद द्रोडान बन जाता है बोबी के नायक नाय से रोकने वाला तत्व जितना ताकत वर दिखाया जाएगा फिल्म के सफलता के मौके भी उतने जाधा बनेंगे मगर 25 सल पहले 20 अक्तुमब 1995 को रिलीज हुई दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे ने इस फ़र्मिलों को हाशिय पर पठक दिया यह ऐसी प्रेम काहानी थी जिसमें नायक नायक की मिलन को उच नीच अमिरी गरीबी प्रदेश वाद जाती या धर्म रोकते नजर नहीं आते हैं उसमें नायका सिमरन का पीता बल्दो सिंग परम परावादी है तो नायक राच का पीता धरम इर मलोतरा खुले विचारों का नायक नायक को मिलने से रो प्लेटफर्म पर दोड़ती नाई का गती पकड़ रही ट्रेन के दरोजे पर खड़ा नायक और सिनेमा हॉल में दम साथे बैटे दर्शक इस तरह से फिल्म में हालात अपने चरम पर पूछते हैं। बॉंबई की मराटा मंदिर में यह लगबग 22 साल तोग लगातर दिखाई जाती रही इसने हिंदी फिल्मों का चैरा मोरा बदल दिया इस फिल्म के बाद अमेरिका इंगलंड और कनाड़ा में बसे पंजाबियों को ध्यान में रखकर फिल्म में और उनके गाने बनाने का चल इसकी शूटिंग से जुड़े किस्से है इस खास मों के पर आईए चानते फिल्म से जुड़ी 10 खास बातों के बारे में पहला है फिल्म के लिए पहली पसंद नहीं थे शारूक फिल्म दिल वाले दुलनिया ले जाएंगे के सबसे बड़े और लीड रोल के लिए शारूक टॉम की जगा शारूक को कास्ट किया जाए काफी समझाने के बाद आदित्य पिता की बात मान गये लेकिन जब यह रोल शारूक को ओफर किया गया तो उन्होंने भी इतनी आसानी इसे स्विकार नहीं किया इसके लिए आदित्य चोपड़ा को शारूक के साथ 4 बार मिटिं ने दिया फिल्म का नाम पहले दब्रेवेट विल टेक दब्राइट रखा गया था लेकिन अपने जमानी की मशुर अदाकर किरन खेर को यह नाम सही नहीं लग रहा था उन्होंने आदित्य चोपड़ा सही से बदलनी की बात कही तो उन्होंने सुझाओ मांग दिया इसके फिल्म का टाइटल दिलवाले दुलन या ले जाएंगे किरन खेर ने सजेस्ट किया था इस बात का जिक्र यश्राज फिल्म द्वारा पब्लिश की गई बुक आदित्य चोपड़ा रिल्विस दिलवाले दुलन या ले जाएंगे में आदित्य चोपड़ा ने खूद किया उन्होंने लिखा है किरन जी को यह आइडिया 1974 में आई फिल्म चोर मचाई शोर के गाने ले जाएंगे ले जाएंगे दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे सुनकर आया था जब मैंने उनसे यह आइडिया सुना तो मुझे काफी पसंद आया और यह टाइटल फाइनल हो गया वैसे टाइटल काफी लंबा था लेकिन दर्शकों को यह फिल्म इतनी पसंद आई कि लोगों ने इसको शोर्ट में डिडियल जे कहना भी शुरू कर दिया खास कर उस वक्क के युव में दिलवाले दुलन्या ले जाएंगी की जगह डिडियल जी कहने का ही चलन था तिसरा है हॉल्लीट फिल्म से प्रेडित था पर्टन सीन फिल्म दिलवाले दुलन्य ले जाएंगे में शारुकान पर फिल्म आया गया मशूर पल्टन सीन एक हॉलिट फिल्म से प्रिरित था साल 1993 में रिलीज क्लीड इस्टुट की अमेरिकन फिल्म इन दा लाइन ओफ फायर के एक सीन से पल्टन सीन इस्पायर था फिल्म की निर्मान निर्दिशक आदिते चोपड़ा ने जब ये फिल्म देखी तो इंस्टुट का उन्हें वो सीन याद रहा गया जिसमें एक एक्टर की गल्फेंट जा रही होती है और वो उसे टन होने के लिए कहते है बाद में DDLJ में उन्होंने इसी सीन से इंस्पायर ह जिसने अपनी मेकिंग को भी प्रोड्यूस किया था तकनिकी तोर पर तब ये उसे बिहाइंड द सीन के नाम से जानते है आदिते चोपड़े के छोटे भाई उदे चोपड़ा फिल्म में उनके असिस्टन थे जिने मेकिंग रेकॉर्ड करने के जिम्मेदारी मिली थी चौथा है शारू खान के किरदर के नाम की कहानी आदिती चोपड़ा ने फिल्म दिलवाले दुलन्य ले जाएंगे में शारू कान के किरदर का नाम राज रखा है जो कि बॉलूईट के सबसे बड़े शौमा ने राज कपूर से प्रिडित था फिल्में उनका पूरा नाम जो कि 1973 की फिल्म बॉबी में रुशी कपूर के नाम से प्रेडित था। फिल्म के एक सिन में अनुपहम खेर शारुखान को अपने दादा परम दादा की पढ़ाई में नाकाम यह भी किसे सुनाते है। वो दरसल अनुपहम खेर के संगे अंकल के नाम है जो कि वाकई पढ़ाय में कुछ खास अच्छे नहीं थे। यही वही पहली फिल्म थी जिससे मंदीरा बेदी ने बड़े परदे पर अपने अक्टिंग करियर की शुरुआत की थी। फिल्म में पहली शारुखान की फेमस लेदर जैकेट उदे चोपडा ने कैलिफोनिया के बेकर्स फिल्म में हाल डिविडेंस के शोरुम में 400 डॉलर में खरी दी थी। पाच्छवा है अर्मान को ये फिल्म भी मिलते मिलते रह गई। बिग बॉस फेम एक्टर अर्मान कोली को बॉलुइड का सबसे दुर्गबेशाली अभी निता माना चाता है। उन्होंने जितने फिल्म में की नहीं है उससे कई ज़्यादा ठुकराई है या मिलते मिलते रह गई है। जैसे कि फिल्म दिवाना में शारुकान का रोल उनको मिल रहा था है लेकिन उन्होंने इंकार कर दिया। उसी तरह फिल्म दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में काजूल के किरदार सिम्रन के मंगेतर कुलजित के रोल के लिए भी पहले अर्मान कोली से बात की गई थी लेकिन ऑडिशन वाले दिन परमित से टीबूट जीन्स और वेस्ट कोट पन कर आए तो स्क्रीन टेस्ट मे पास हो गई इसके बाद अर्मान की जगा परमित को फिल्म में कास्ट कर लिया गया मेंधी लगा के रखना गाने में काजल के लिए मनिश मनोत्रा ने हरे रंग का सूट डिजैन किया लेकिन आदिती चोप्रा ने कहा कि पंजबी परिवारों में लड़किया लाल मरून या गुलाबी कपड़े पहनती है इसके बाद उनके सूट का रंग बदलना पड़ा इस फिल्म का एक मशूर गाना तुझे देखा तो ये जाना असनम गुड़गाओं में शूट किया गया था जाने शारुक खान काजल स्टार फिल्म दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे की कहानी और साती जाने फिल्म से जूड़ी पाच रोचक बाते हिंदी फिल्मों की दुन्या में हर दोर में प्रेम कहानियों पर फिल्म में बनती रही है 1930 के दर्शक में देवदास के साथ दर्शकों की एक पीड़ी ने असफल प्रेमियों की पीड़ा मसूस की 1932 में सिनेमा के बोलने के साथी प्रेम कहानियों का त्रिकोन या खाका बन गया था जिसमें तीन चीजे होती थी प्रेमी प्रेमी का और उनकी मिलन की राह में रोडा अड़काने वाला तत्व आज भी बॉलुईट की प्रेम कानियों में इसे फर्मूलों का इस्तमाल होता है कभी ये तत्व अखल नयक के रूप में होता है कभी जाती प्रदेश उच नीच गरीब अमिर के रूप में है 1944 की रतन सुपर हिट ती जिसका नायका गोविन दा वैशे समाच का था तो नायका गोरी राचबुत समाच की 1981 की एक दुझे के लिए कि तमिल भाषी नायक और उत्तर भारती नायका के मिलन में भाषा के साथ प्रविश्वाद द्रोडान बन जाता है बॉबी के नायक नायक या मैंने प्यार किया कि नायक प्रेम और सुवन के मिलन में अमिरी गरीबी बांदा बन जाती है और प्रेमियों को कड़े इम्तियम से गुजरना पड़ता है मुक्यधारा की निर्मातों का मानना रहा है कि प्रेमी प्रेमिका को मिलन से रोकने वाला तत्व जितना ताकत वर दिखाया जाएगा फिल्म के सफलता के मौके भी उतने जादा बनेंगे मगर 25 सल पहले 20 अक्तुंबर 1995 को रिलीज हुई दिलवाले दुलनिया ले जाएगे ने इस फ्रेमिलों को हाशिये पर पटक दिया यह है ऐसी प्रेम कहानी थी जिसमें नायक नायक का की मिलन को उच नीच अमिरी गरीबी प्रदेश वाद जाती या धर्म रोकते नजर नहीं आते है उसमें नायका सिमरन का पीता बल्दो सिंग परम परावादी है तो नायक राज का पीता धरमिर मलोतरा खूले विचारों का नायक नायक को मिलने से रोकने वाला तत्वा परंपरावादी पीता दिखता तो है मगर होता नहीं क्योंकि वह तो अंत में कहता है कि जा सिमरन जील अपनी जिन्दगी दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में नायक नायक को मिलने से रोखने वाला तत्वा हाला थे स्थीतिया है प्लेटफर्म पर दोड़ती नाई का गती पकड़ रही ट्रेन के दरोजे पर खड़ा नायक और सिनेमा हॉल में दम साथे बैटे दर्शक इस तरह से फिल्म में हालात अपने चरम पर पुछते हैं हालाकि इस क्लाइमेक्स से निर्देशक आदित्य चोपड़ा की पिता यस चोपड़ा नाखुष थे जिस तरह से इंगलेंड अमेरिका समेत विदेश में बसे भारतियों ने दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे को सिराको वल लिया वह हिंदी सिनेमा की दुनिया में अभूत पुर्व है यूरोब की खुब सूर्ती और पंजब की खेतों में लहराती हरियाली से लब्रिश दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे ने बॉक्स ओफिस पर इत्यास रच दिया मुंबई के मराटा मंदिर में यह लगबग 22 साल तक लगातर दिखाई जाती रही इसने हिंद शादी में गवाया गया सपने में मिलती है ओ कुड़ी इस फिल्म की कान जितनी दिल्चस्प है उससे जाधा रोचक इसकी शूटिंग से जूड़े किस्से है इस खास मोगे पर आईए चानते फिल्म से जूड़ी दस खास बातों के बारे में पहला है फिल्म के लिए पहली ब्राइड रखा गया था लेकिन आदित्य के पीता ये चोपड़ा की दिमाग में कुछ और ही चल रहा था चुकि फिल्म रोमेंटिक थी और भाट्य दर्शकों के लिए बनाई जानी थी इसलिए वो चाते थी कि टॉम की जगा शारुक को कास्ट किया जाए काफी समझाने क बाद आदित्य पीता की बात मान गये लेकिन जब ये रोल शारुक को आफर किया गया तो उन्होंने भी इतनी आसानी इसे स्विकार नहीं किया इसके लिए आदित्य चोपड़ा को शारुक के साथ चार बार मिटिंग करनी पड़ी तब जाकर उन्होंने फिल्म साइन किया वेसे ज़िए शारुक नहीं मानते तो आदित्य की अगली पसंद से फेली खानते लेकिन शायद किस्मत इची को कहते है इस फिल्म के जरिये शारुक खान को किंग ओफ रोमेंस का किताब मिलना था दूसरा है फिल्म का फाइनल टाइटल किरन खेर ने दिया फिल्म का नाम पहले दब्रेवट विल टेक दब्राइट रखा गया था लेकिन अपने जमानी की मशुर अदाकर किरन खेर को ये नम सही नहीं लग रहा था उन्होंने आदित्य चोपडा सही से बदलनी की बात कही तो उन्होंने सुझाओ मांग दिया इसके बात फिल्म का टाइटल दिल्वाले दुलन या ले जाएंगे किरन खेर ने सजेस्ट किया था इस बात का जिक्र ये शराज फिल्म द्वारा पब्लिच की गई बुक आदित्य चोपडा रिल्विस दिल्वाले दुलन या ले और ये टाइटल फाइनल हो गया वैसे टाइटल काफी लंबा था लेकिन दर्शकों को ये फिल्म इतनी पसंद आई कि लोगों ने इसको शौट में डिडील जे कहना भी शुरू कर दिया खासकर उस वक्क के युवाव में दिल्वाले दुलन या ले जाएंगे कि जगह डि फिल्म की निर्मा निर्दिशक आदिते चोपड़ा ने जब ये फिल्म देखी तो इंस्टुट का उन्हें वो सीन याद रहा गया जिसमें एक एक्टर की गल्फेंट जा रही होती है और वो उसे टन होने के लिए कहते है बाद में डिडील जे में उन्होंने इसी सीन से इं किंग को भी प्रोड्यूस किया था तकनिकी तोर पर तब ये उसे बिहाइंड द सीन के नाम से जानते है आदिते चोपड़े के छोटे भाई उदे चोपड़ा फिल्म में उनके असिस्टन थे जिने मेकिंग रेकॉर्ड करने के जिम्मेदारी मिली थी चौता है शारुकान क किरदर के नाम की कहानी आदित चोपड़ा ने फिल्म दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में शारुकान के किरदर का नाम राज रखा है जो कि बॉल्वीड की सबसे बड़े शोमा ने राज कपूर से प्रिडित था फिल्म में उनका पूरा नाम राज ना था जो की 1973 की फि इली फिल्म थी जिससे मंदीरा बेदी ने बड़े परदे पर अपने अक्टिंग करियर की शुरुआत की थी फिल्म में पहली शारुकान की फेमस लेदर जैकेट उदे चोपडा ने कैलिफोनिया के बेकर्स फिल्म में हाल डिविडेंस के शोरूम में 400 डॉलर में खरी दी पाच्वा है अर्मान को ये फिल्म भी मिलते मिलते रह गई बिग बॉस फेम एक्टर अर्मान कोली को बॉलुइड का सबसे दुर्गबेशाली अभी नेता माना चाता है उन्होंने जितने फिल्में की नहीं है उससे कई ज़्यादा ठुक रही है या मिलते मिलते रह गई है जैसे कि फिल्म दिवाना में शारुकान का रूल उनको मिल रहा था है लेकिन उनोंने इनकार कर दिया उसी तरह फिल्म दिल वाले दुलनिया ले जाएंगे मैं काजूल के किरदार सिम्रन के मंगेतर कुलजित के रूल की लिए भी पहले अर्मान कोली से बात की गए थी लेकिन आडिशन वाले दिन परमित से टीबूट जीन्स और वेस्ट कोट पन कराए तो स्क्रीन टेस्ट में पास हो गई इसके बाद अर्मान की जगा परमित को फिल्म में कास्ट कर लिया गया मेंदी लगा के रखना गाने में काजल के लिए मनिश मनोतरा ने हरे रंग का सूट डिजैन किया लेकिन आदिति चोपड़ा ने कहा कि पंजबी परिवारों में लड़किया लाल मरून या गुलाबी कपड़े पहनती है इसके बाद उनके सूट का रंग बदलना पड़ा इस फिल्म का एक मशूर गाना तुझे देखा तो ये जाना सनम गुड़गाओं में शूट किया गया था जाने शारुक खान काजल स्टार फिल्म दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे की कहानी और साती जाने फिल्म से जूड़ी पाच रोचक बाते हिंदी फिल्मों की दुन्या में हर दोर में प्रेम कहानियों पर फिल्म में बनती रही है 1930 के दशक में देवदास के साथ दर्शकों की एक पीड़ी ने असफल प्रेमियों की पीड़ा महसूस की 1932 में सिनेमा के बोलने के साथ इप्रेम कहानियों का त्रिकों य खाका बन गया था जिसमें तीन चीजे होती थी प्रेमी प्रेमी का और उनकी मिलन की रा में रोड़ा अड़काने वाला तत्व कभी ये तत्व खलनायक की रूप में होता है कभी जाती, प्रदेश, उच नीच, गरीब, अमिर के रूप में है 1944 की रतन सुपर हिट थी जिसका नायका गोविन दा वैशे समाज का था तो नायका गोरी राचबुत समाज की 1981 की एक दुझे के लिए की तमिल भाषी नायक और उत्तर भारती नायका के मिलन में भाषा के साथ प्रविश्वाद द्रोडान बन जाता है बॉबी के नायक नायका या मैंने प्यार किया के नायक प्रेम और सुवन के मिलन में अमिरी गरीबी बांदा बन जाती है और प्रेमियों को कड़े इम्तियम से गुजरना पड़ता है मुक्यधारा की निर्मातों का मानना रहा है कि प्रेमी प्रेमिका को मिलन से रोकने वाला तत्व जितना ताकत वर दिखाया जाएगा फिल्म के सफलता के मौके भी उतने जादा बनेंगे मगर 25 सल पहले 20 अक्तुंबर 1995 को रिलीज हुई दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे ने इस फ्रेमिलों को हाशिये पर पटक दिया यह है ऐसी प्रेम कहानी थी जिसमें नायक नायक का की मिलन को उच नीच अमिरी गरीबी प्रदेश वाद जाती या धर्म रोकते नजर नहीं आते है उसमें नायका सिमरन का पीता बल्दो सिंग परंपरावादी है तो नायक राज का पीता धरमिर मलोतरा खूले विचारों का नायक नायक को मिलने से रोकने वाला तत्वा परंपरवादी पीता दिखता तो है, मगर होता नहीं, क्योंकि वो तो अंत में कहता है कि जा सिमरन जील अपनी जिन्दगी दिलवाले दुलन्या ले जाएंगे में नायक नायक को मिलने से रोकने वाला थे स्थीतिया है प्लेटफरंम पर दोरती नायका, गती पकड हरे ट्रेन के दोरोजे पर खड़ा नायक और सिनेमा हॉल में दम साथे बेटे दर्शक इस तरह से फिल्म में हालात अपने चरम पर पुछते हैं हालाकि इस क्लाइमेक्स से निर्देशक आदित्य चोपडा की पिता यस चोपडा ना खुछ थे जिस तरह से इंगलेंड अमेरिका समेट विदेश में बसे भारतियों ने दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे को सिराको वल लिया वह हिंदी सिनेमा की दुनिया में अभूत पुर्व है यूरोब की खुबसूरती और पंजब की खेतों में लहराती हरियाली से लबरिश दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे ने बॉक्स ओफिस पर इत्यास रज़ दिया मुंबई की मराटा मंदिर में ये लगबग 22 साल तोक लगातर दिखाई जाती रही इसने हिंदी फिल्मों का चैरा मौरा बदल दिया इस फिल्म के बाद अमेरिका, इंगलंड और कनाडा में बसे पंजबियों को ध्यान में रखकर फिल्म में और उनके गाने बनाने का चलन चल पड़ा फिल्मों में सर्सो की खेत लहराने लगय और गानों में पंजबी शब्ध कुड़ी और मुंडे ऐसे आम हुए कि सत्या जैसी फिल्म में मराटी परिवर से अपने यह होने वाली शादी में गवाया गया सबने में मिलती है ओ कुड़ी इस फिल्म की कान जितनी दिल्चस्प है उससे ज़्यादा रोचक इसकी शूटिंग से जूड़े किस्से है इस खास मोगे पर आईए चानते फिल्म से जूड़ी दस खास बातों के बारे में पहला है फिल्म के लिए पहली पसंद नहीं थे शारुक फिल्म दिलवाले दुलेनिया ले जाएंगे के सबसे बड़े और लीड रोल के लिए शारुक अन पहली पसंद नहीं थे डिरेक्टर आदित्य चूपड़ा इस फिल्म में टॉम क्रूस को बत्तोर लीड कास्ट करना चाते थे उस वक्त तक फिल्म का नाम दब्रेवेट विल टेक दब्राइड रखा गया था लेकिन आदित्य के पिता ये चूपड़ा की दिमाग में कुछ और ही चल रहा था चुकि फिल्म रोमेंटिक थी और भाट्य दर्शकों के लिए बनाई जानी थी इसलिए वो चाते थे कि टॉम की जगा शारुक को कास्ट किया जाए काफी समझाने के बाद आदित्य पिता की बात मान गए लेकिन जब ये रोल शारुक को आफर किया गया तो उन्होंने भी इतनी आसानी इसे स्विकार नहीं किया इसके लिए आदित्य चोपड़ा को शारुक के साथ चार बार मिटिंग करनी पड़ी तब जाकर उन्होंने फिल्म साइन किया वैसे ज़िए शारुक नहीं मानते तो आदित्य की अगली पसंद सेफली खानते लेकिन शायद किस्मत इसी को कहते है इस फिल्म के जरिये शारुक खान को किंग ओफ रोमेंस का किताब मिलना था दूसरा है फिल्म का फाइनल टाइटल किरन खेर ने दिया फिल्म का नाम पहले दब्रेवट विल टेक दब्राइट रखा गया था लेकिन अपने जमाने की मशुर अदाकर किरन खेर को ये नम सही नहीं लग रहा था उन्होंने आदित चोपडा सही से बदलने की बात कही तो उन्होंने सुझाओ मांग दिया इसके बात फिल्म का टाइटल दिलवाले दुलन या ले जाएंगे किरन खेर ने सजेस्ट किया था इस बात का जिक्र ये शराज फिल्म द्वारा पब्लिच की गई बुक आदित चोपडा रिल्विस दिलवाले दुलेनिया ले जाएंगे मैं आदित चोपडा ने खूद किया उन्होंने लिखा है किरन जी को यह आइडिया 1974 में आई फिल्म चोर मचाई शोर के गाने ले जाएंगे ले जाएंगे दिलवाले दुलेनिया ले जाएंगे सुनकर आया था जब मैंने उनसे ये आइडिया सुना तो मुझे काफी पसंद आया और ये टाइटल फाइनल हो गया वैसे टाइटल काफी लंबा था लेकिन दर्शकों को ये फिल्म इतनी पसंद आई कि लोगों ने इसको शॉर्ट में DDLJ कहना भी शुरू कर दिया खासकर उस वक्क ही युव फीलव में दिलवाले दुलन या लेजाएंगी की जगा DDLJ कहने का ही चलन था तिसरा है हॉल्यूट फिल्म से प्रेडित था पर्टन सीन फिल्म दिलवाले दुलन्य ले जाएंगे में शारुकान पर फिल्म आया गया मशूर पल्टन सिनेक हॉलिट फिल्म से प्रिरित था साल 1993 में रिलीज क्लीड इस्टूट की अमेरिकन फिल्म इन दा लाइन ओफ फायर के एक सीन से पल्टन सीन इस्पायट था फिल्म की निर्मान निर्दिशक आदिते चोपड़ा ने जब ये फिल्म देखी तो इंस्टूट का उन्हें वो सीन याद रहा गया जिसमें एक एक एक्टर की गल्फेंट जा रही होती है और वो उसे टन होने के लिए कहते है बाद में DDLJ में उन्होंने इसी सीन से इंस्पायर होकर राज सिमरन पर पलट सीन क्रियेट कर दिया बताया जाता है कि DDLJ की स्क्रिप लिखने में आदिते चोपड़ा को केवल एक महिने का समय लगा था इसके साथ ये भारती सीने ETS की ये पहली ऐसी फिल्म थी जिसने अपनी मेकिंग को भी प्रोड्यूस किया था तकनिकी तोर पर तब ये उसे बिहाइंड द सीन के नाम से जानते है आदिते चोपड़े के छोटे भाई उदे चोपड़ा फिल्म में उनके असिस्टन थे जिने मेकिंग रिकॉर्ड करने के जिम्मेदारी मिली थी चोथा है शारुखान के किरदर के नाम की कहानी आदिते चोपड़ा ने फिल्म दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में शारुखान के किरदर का नाम राज रखा है जो कि बॉल्वीड की सबसे बड़े शोमा ने राज कपूर से प्रिडित था फिल्म में उनका पूरा नाम राज नात था जो की 1973 की फिल्म बॉबी में रुशी कपूर के नाम से प्रिडित था फिल्म के एक सीन में अनुपहम खेर शारुखान को अपने दादा परम दादा की पढ़ाई में नाकाम ये भी किससे सुनाते है वो दरसल अनुपहम खेर के संगे अंकल के नाम है जो की वाकई पढ़ाय में कुछ खास अच्छे नहीं थे यही वही पहली फिल्म थी जिससे मंदीरा बेदी ने बड़े परदे पर अपने अक्टिंग करियर की शुरुआत की थी फिल्म में पहली शारुखान की फेमस लेदर जैकेट उदे चोपडा ने कैलिफोनिया के बेकर्स फिल्म में हाल डेविडेंस के शोरुम में 400 डॉलर में खरी दी थी पाच्छवा है अर्मान को ये फिल्म भी मिलते मिलते रह गई बिग बॉस फेम एक्टर अर्मान कोली को बॉलुइड का सबसे दुर्गबेशाली अभी निता माना चाता है उन्होंने जितने फिल्में की नहीं है उससे कई जाधा ठुकराई है या मिलते मिलते रह गई है जैसे कि फिल्म दिवाना में शारुकान का रोल उनको मिल रहा था लेकिन उन्होंने इंकार कर दिया उसी तरह फिल्म दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में काजल के किरदार सिमरन के मंगेतर कुलजित के रोल के लिए भी पहले अर्मान कोली से बात की गई थी लेकिन ऑडिशन वाले दिन परमित से टीबूट जीन्स और वेस्ट कोट पन कराए तो स्क्रीन टेस्ट में पास हो गई इसके बाद अर्मान की जगा परमित को फिल्म में कास्ट कर लिया गया मेंदी लगा के रखना गाने में काजल के लिए मनिश मनोतरा ने हरे रंग का सूट डिजैन किया लेकिन अदित्य चोपड़ा ने कहा कि पंजबी परिवारों में लड़किया लाल मरून या गुलाबी कपड़े पहनती है इसके बाद उनके सूट का रंग बदलना पड़ा इस फिल्म का एक मशूर गाना तुझे देखा तो ये जाना सनम गुड़गाओं में शूट किया गया था अब है कि अले कि आओ बैट अबहाले हो का अशूर आओ शूर अशूर इसरी ता है अब अब तक रिंगाउड एकоловाइटेने लिखुआर ख़ूं कंघ पिर यहांगीं, रिखुम पकुंड़ जा ओव अधिधाने व और नहींदा भी जी पूले के दाणने एक बीकाईटेने लिखुआराय से ऐसे सब्सक्राइटेने लिखेया है, बीखे भी कंदा है आधो बेता रहा हुद करे शाथ नहीं को पलॉटें। आछ आछ इस सब मोचा को पाव हुदा। इस यह हएंदृ कर दो आछें। इक अस नहीं थे प्रशकेंन को बेद पश्च थी। प्रूच आछें। प्रूच आछ जी। तो जा करें करें? यह? यह जा एक रखने वेश्ट थैसे थैक्षी वेश्ट परेंगे हेलो गईज जी आप लिए जी आप काना चाहों के गयाओ किसो जावाओने अगरें वेश्टनगे करें जावाओने करें लिए भाट एंद गयाओ वेसी को थो खिए हम उप्रफ कर दो दिए को आए प्र्फिस ते एंगत इसा हुआ है यह जो प्रफिट के लेखना है थाँ इस्टा प्रफिट वाईअ है तो अनुस्टिछा प्रफिछाईए कि अफरफिटी बस वाँ खे एंगत प्रत्रफ दिए so here I am also matching scores कि जए साल के बारे में इंचा सती लिए लुग अब कर भी दरण का बड्ले कर शे hmm लख रास पियुक कर शेब करने में थोगा जिक्टा चाहिस सब्नाड वर्ज पारे में ultimate Honestly, मैं इस बार इतना फॉलो नहीं कर रही हूँ मैं इस बार इतना फॉलो नहीं कर रही हूँ मैं इस बार इतना फॉलो नहीं कर रही हूँ Of course, as a little one, Abdu is very very cute If I meet him, I would love to give him a hug What about Tina? Tina, of course, my best wish is with her But I've not been following the show Tina or Shalimka? Sorry, Tina or? Tina or Shalimka? Yes Yes Like I said, I haven't seen the show I haven't followed much more So it will not be right for me to make a comment Because I haven't seen the show In Shalimka, we have seen that Devalina We have recently said that Shalimka and other people Yes Yes What do you want to see from the viewers? I am happy for her And I think that every individual This should be right That you know, they choose how their wedding should be Whether they want a private affair Or whether they want to call everybody And make noise about it So I wish you all the best Christmas is coming What kind of Christmas is coming Do you not have any plans? Yes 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 So I am looking at baking a nice cake And having a good time with my loved ones What will I do? I think that one day will decide I think like you mentioned earlier It will be a surprise only Yes Why not? I am open If it comes I am very open to take it up What is your wish for your new year? What is your wish for your new year? To all my friends, audiences, audiences and fans To all my new year Here is wishing a very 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 happy new year Be safe, be good and be a better version of yourself Thank you Thank you Thank you So like So like So like So first of all, Vishal, how do you work and if you do Gold and Gold Coast And then I am going to call myself one of the producers of Gold Coast Films Because they are family to me Sunny Paji Actually I am talking about Sunny Arora My association has been from the day one actually From his previous company to this one And he has been a family to me And since then I have met Neeraj Bhai, Neeraj Mishra He has also He has been like my elder brother So now this company is just not a company I work with It's a company Which is a family for me So I am really excited about this I think that many people are going to come to see What should you be doing? Yeah Today Actually tonight is the night Where we are going to be celebrating the creativity of these creators Because in this time The social media time is In that time We are entertained We are giving new videos We are giving new concepts We are giving new concepts We are giving a lot of entertainment So we just want to appreciate Through these rewards Which means Obviously Their creativity can be appreciated So They can do better And create more So I am wearing this designer called Atul Singh He is a very young Very talented designer Or The reason only I got so attracted to this one Is Out of the box And I am always known for wearing something Which is not Obviously Into a box Or He is a very talented guy I am really happy that he chose me To wear his creation Sadi Vishal With what stream Do you follow Do you have any friends Of course I know people in the house This time And But Unfortunately GCF Gold Coast Films Is very busy This year We have been travelling 2 times Every month So I am not actually getting a time To catch up at the show But I want to Because I am a huge fan So one day I just want to sit And watch all the episodes And I want to see What's happening in the house Because I am missing it Look I have not seen the show So I can't tell What relationship is But I know both In the industry Look The situation is different You are in a house So You have Friends Family Whatever Because You have only that person So There can be Infatuation Feelings I don't know What's happening What's happening And what's happening But let me watch it And see That one I love That one I love Because Social media I like That one There is something Very Very positive And really Nice About Abdu Because I know the feeling Because I was working in Indonesia For such a long time So That is a language barrier After that You are able To communicate With people And I am sure That he is receiving A lot of love From everywhere Actually I think If you will ask me Without watching I would say That he is my favourite In the show Yeah That he is saying I can't see So I can't say What's happening In the show I think Abdu will win Because Since he is my favourite Is it? Why? He will come back He will come back I thought eliminated I was saying Abdu So You have seen You have seen You have seen You have seen Some people In social media Now You have seen You have seen D&B So Now I don't have to clarify Anything Because she is married Already She is a part of my family She is a piece of my heart I love her And I am really happy for her Why do you want to say Like Do you want to say Because People are tweeting Many more sex What do you like? Look This is the price You pay Of being a celebrity Because Aap ki life Aap ki nahi hoti hai Jeb aap Aise professional Jeb aap Jeb aap Jeb aap Loogon se Seedha jude hooye hai To haar ikka apna Apeene ne yaar Matlab You get married to A normal person Also they'll have to Say ki Yeh woh zhaada To I don't think Mujhe lagta hai What matters is Ki Woh douno Khoosh hai Or Wohi matter Kerr Kerta hai Baki Log Acha bhi bolae Bora bhi bolae Hoh hw hmaare kaam ki bare mein bhi hoota hai It's a part of our job So it's a part of our job How was the wedding and how? Aapha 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 साथा धिसमे साथ और मुझाजाने बनाट लाए थdy, ठीश्मे साथ भर्न बाटा है मैंनी इस अधर थेंक्सी पर क्रिपश्मिंग के साथ ही मना पुख दूख दूख झालाएं। So whatever I am going to be doing, it will be definitely with my family. It was very compact, बहुत ही प्यार भरा, बहुत ही compact था और मैं I think उसको और जादर रिस्पेक्ट करने लगया हूँ उसके बाद because she followed her heart and we were with her in everything. And if you are getting the chance as a vileaker and train with your team, will you be the part of that? Is that game changer for me? Of course, I love the show as I say that I don't want to be in the house as a contestant but yes, if I get an opportunity to be in the house for a few days, I would definitely love it. But not as a contestant. I would love to support someone or promote someone, I would love to be there. As new year is going to start very soon as well as what felt, did he any of you subscribe to your site to review? So I recently shot for a music video for Bhat Camp and Bhat Camp is known for their songs so I'm really excited for this one, it's gonna be a big one and it's coming soon. And I'm already almost there with a web show, I hope it works out and if that works out then you'll see something new from Vrishal Singh but other than that, as I said, next year I'm hoping to do some good work. Yeah, say no, Vrishal Singh ka andaaz, maybe more new year? Yeah, this is Vrishal Singh ka andaaz. To all my fans and to everyone, very very happy new year. Matarani karein ki aap sab ko khushyaan milein, sab swasth rahein, that's the most important thing. And sab apne pariwaar ke saath, khush, swasth aur happy ride. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. And I'llcepem each other for look at the Lord. I'llpple phone through thank you. Heello furry fans can be superavioral, huh? afect satichopte. Yeah, Pearese yo marini. Let's try to look at that. Alright. Thanks, we'll step through it को अध्यार है अध्याओ कने अध्यार हुआ प्लिए मोध के जगे जी गोद्री कमें तो ओilिए जादी फी नियुक्रा प्ला हिक ज्याओ करन तो пожडाया क्पश शान डरा पाली कारॠी कि फूल तो आ sometimes आज मैंने आज मैंने प्योर जो हमारे ट्रेडिशनल ड्रेस है मम्मी बहुत दिन से बोल रही दी पहन लो पहन लो पड़ ये इवेंट अब पहन लिया कि चलो ठीक है पहन लो हम पर्सों भी लेते हैं ना कर ड्रेस ये अब हम अब कर्नेकटेट हूंगे डफिनितली रख मैं मैं अल्डटेड हूं इसे यार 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 या यार बटोडेरिय यार अब गाले हुँष्ट ॔रह्ण दी ह्यार यार था शेर अब कर दो प्यां गाल मेरे ना मेरें अप्लेज़ें रही था विड़ाश वहल जाकर अंदर पता चलेगा कि क्या है एक्चली आम और मैं भी कन्फूज हूँ कि अवार्ड है क्या है अवार्ड मिल रहा है या लाउंचिंग पाटी है बस मैं यह देखना चाहती हूं अदर जाकर ओक्यों अब है अब है कि अवार्ड मिल देखते हूं अंदर मेरे कितने सारे फ्रेंड्स नहीं जाकर मिलती हूं कॉन कुण आया वैसे कॉन आया अगे तुमीन इंटरव्यू लिया या तो मेरा भी बस इस्टीन में डेफनलिपलो कर रही हूं और में हजार बार बोल चुकी हूँ आलव प्रियंका जहर्चाओरी तर प्रियामा और राज़चरा के भी उन्हें भी हादी में बहुत जाला फाइट हो गई है तो फाइट्स होती है वो तो चलता है वो आम बात है बिग बॉस के अंदर विक उस्ट महाँ पर दोस्ती होती है तो लडाइया भी होती है और तब ही तो अवाम को मज़ा आएगा न अव्यसले अवाम तभी तो फील करेंगी ओमाइगा अभी कुछ वा एलनों के बीच है अवास से इंटर्टेन्मेंट नहीं हा लेकिन वो इस पाक है डफिनिटली और बहुत अच्छा खेल रही है वो भी बहुत अच्छा खेल रही है बट अब तो आउट हो किया मेंने किसमें इवाइ वालाओ एड लॉटिया है तो बीक बॉझ अभी चैलिंडर को बलाएंगे क्या चैलिंग्या मैं तो हमेशा रेडियो में तो बुडापे में जाओंगी 100-80 साल की भी हो जाओंगी तब भी बलाएंगे तब बी जाओंगी तो अब ही तो मुवी रिलीज मैं माराथी बिग बॉस फॉलो नहीं है और लड़ेंगे नहीं तो फिर मज़ा केसा आएगा बिल्कुल शान्त मेठे रहेंगे लड़ना एक दूसरे को छेड़ना दोस्ति करना यही तो इंपोर्टन है मैं मराथी बिग बॉस फॉलो नहीं की मैं और देखा इतके सा था Channas अर यह यार ता-म्म्म नियुद कर अपनाव है मैं मैं नहीं देखा ले भड़ना सार operate शोर मुझे नहीं पता आएँ था भा उनको मैं पर्सनली ता समझाने का तरीका ता उससे वो काफी मैच्व पस्नालिटी लगे बाकि मुझे परस्टनली बिल्कुल बाखुदा नहीं पता के वो कैसे इंसान है नहीं नहीं चिलाया नहीं उन्होंने समझाय है कि आप एकी बात को बार बार दोरा रहें वो चिलाया है यह समझाया है अभी क्यों हूता है ना आप जब घर में होते हो न तो आपको पता नहीं होता आप किसी को टीस करते रहते हॉ छेडते हैं और आपको यह नहीं पता होता कि वो बहार जाकर मुद्धा इतना बड़ा हो गया है जैसे हम भी बहुत चीजों उसे लोगों को परिशान करते थे लेकिन जैसे अगर मैं खानदान पर बात कर देती थे तो बड़ा मुद्धा बना दिया जाता था बहर के और शिक खान ने खांदान पर बात कर लिया जा रहा है खांदान पर भी बात की जा रही है पूरा उनकी जुर्यात उठाई जा रही है बट अभी तक कुछ बोला नहीं जा रहा है I don't know what is this Top 3 I think are Priyanka मैंने सुचा था Top 5 अबदू होगा बट अबदू निकल गया प्रियांका अंकित और शेव सबको हार्दिक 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 शुप्राम नाय क्रिस्पस की और नियू यर्द की शुप्रिया थांक यू जाने शारुक खान काजल स्टार फिल्म दिल वाले दुलनियन ले जाएंगी की कहानी और साती जाने फिल्म से जूड़ी पाच रोचक बाते हिंदी फिल्मों की दुन्या में हर दोर में प्रेम कहानियों पर फिल्म में बनती रही है 1930 की दशक में देवदास की साथ दर्शकों की एक पीडी ने असफल प्रेमियों की पीड़ा महसूस की 1932 में सिनेमा के बोलने के साथी प्रेम कहानियों का त्रिकों यह खाका बन गया था जिसमें तीन चीजे होती थी प्रेमी प्रेमी का और उनकी मिलन की रहा में रोड़ा अड़काने वाला तत्व आज भी प्रेम कहानियों में इसे फर्मूलों का इस्तमाल होता है कभी यह तत्वखल नायक के रूप में होता है कभी जाती प्रदेश उच नीच गरीब अमिर के रूप में है 1944 की रतन सुपर हिट ती जिसका नायका गोविन दा वैश्य समाच का था तो नायका गोवरी राचबुत समाच की 1981 की एक दुझे के लिए की तमिल भाषी नायक और उत्तर भारती नायका के मिलन में भाषा की साथ प्रविश्वाद द्रोडान बन जाता है बॉबी के नायक नायका या मैंने प्यार किया के नायक प्रेम और सुवन के मिलन में अमेरी गरी भी बांदा बन जाती है और प्रेमियों को कड़े इमत्यान से गुजरना पड़ता है मुक्य धरा की निर्मातों का मानना रहा है कि प्रेमी प्रेमिका को मिलन से रोकने वाला तत्व जितना ताकत वर दिखाया जाएगा फिल्म के सफलता के मौके भी उतने जादा बनेंगे मगर 25 सल पहले 20 अक्तुंबर 1995 को रिलीज हुई दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे ने इस फ्रेमिलो को हाशिये पर पठक दिया यह है एससी फ्रेम कहानि थी जिसमें नायक नायक के मिलन को उच नीच अमिरी गरी भी प्रदेश वाद जाती या धर्म रोकते नजर नहीं आते है उसमें नायका सिमरन का पीता बल्दो सिंग परम परावादी है तो नायक राज का पीता धरमिर मलोतरा खूले विचारों का नायक नायक को मिलने से रोकने वाला तत्वा परम परवादी पीधा दिखता तो है, मगर होता नहीं, क्योंगि वह तो अंत में कहता है कि जा सिमरन जील अपनी जिन्दगी दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में नायक नायक को मिलने से रोकने वाला तत्वा हालाते श्तीतिया है प्लेटफर्म पर दोड़ती नाई का गती पकड़ रही ट्रेन के दरोजे पर खड़ा नायक और सिनेमा हॉल में दम साथे बैटे दर्शक इस तरह से फिल्म में हालात अपने चरम पर पुछते हैं हालाकि इस क्लाइमेक्स से निर्देशक आदित्य चोपड़ा की पिता यस चोपड़ा नाखुष थे जिस तरह से इंगलेंड अमेरिका समेत विदेश में बसे भारतियों ने दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे को सिराको वल लिया वह हिंदी सिनेमा की दुनिया में अभूत पुर्व है यूरोब की खुब सूर्ती और पंजब की खेतों में लहराती हरियाली से लबरिश दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे ने बॉक्स ओफिस पर इत्यास रज दिया मुंबई के मराटा मंदिर में यह लगबग 22 साल तक लगातर दिखाई जाती रही इसने हिंदी फिल्मों का चैरा मौरा बदल दिया इस फिल्म के बाद अमेरिका इंगलंड और कनाडा में बसे पंजबियों को ध्यान में रखकर फिल्म में और उनके गाने बनाने का चलन चल पड़ा फिल्मों में सरसों की खेत लहराने लगया और गानों में पंजबी शब्त कुडी और खास मोगे पर आईए चानते फिल्म से जूड़ी दस खास बातों के बारे में पहला है फिल्म के लिए पहली पसंद नहीं थे शारूक, फिल्म दिल वाले दुलनिय ले जाएंगे के सबसे बड़े और लीड रोल के लिए शारूक अन पहली पसंद नहीं थे, डारेक्टर आद काफी समझाने के बाद आदित्य पिता की बात मान गए, लेकिन जब ये रोल शारूक को आफर किया गया, तो उन्होंने भी इतनी आसानी इसे स्विकार नहीं किया, इसके लिए आदित्य चोपड़ा को शारूक के साथ चार बार मिटिंग करनी पड़ी, तब जाकर उन्हों उन्हें फिल्म साइन किया, वैसे यदि शारूक नहीं मानते तो आदित्य की अगली पसंद से फली खानते, लेकिन शायद किस्मत इची को कहते है, इस फिल्म के जरिये शारूक खान को किंग ओफ रोमेंस का किताब मिलना था, दूसरा है फिल्म का फाइनल टाइटल कीरन ख जाएंगे किरन खेर ने सजेस्ट किया था, इस बात का जिक्र यश्राच फिल्म द्वारा पब्लिच की गई बुक आदित्य चोपडा, रिल्विस, दिलवाले दुलेनिया ले जाएंगे मैं आदित चोपडा ने खूद किया, उन्होंने लिखा है किरन जी को यह आइडिया 1974 में आई फिल्म चोर मचाई शोर के गाने ले जाएंगे, ले जाएंगे, दिलवाले दुलेनिया ले जाएंगे सुनकर आया था, जब मैंने उनसे यह आइडिया सुना तो मुझे काफी पसंद आया, और यह टाइटल फाइनल हो गया, वैसे टाइटल काफी लंबा था, ले फिल्म दिलवाले दुलेनिया ले जाएंगे में शारुकान पर फिल्म आया गया, मशूर पल्टन सिन एक हॉलिट फिल्म से प्रेडित था, साल 1993 में रिलीज क्लीट स्ट्वर्ट की अमेरिकन फिल्म इन दा लाइन आफ फायर के एक सीन से पल्टन सीन इस्पायर था, फिल्म जेकी स्क्रीप लिखने में आदिते चोपड़ा को केवल एक महिने का समय लगा था, इसके साथ ये भारतिय सीन एटियस की ये पहली ऐसी फिल्म थी, जिसने अपनी मेकिंग को भी प्रोड्यूस किया था, तकनिकी तोर पर तब ये उसे बिहाइंड द सीन के नाम से जानते ह आदिते चोपड़े के छोटे भाई उदे चोपड़ा फिल्म में उनके असिस्टन थे, जिने मेकिंग रेकॉर्ड करने के जिम्मेदारी मिली थी चौता है शारुखान के किरदर के नाम की कहानी आदिते चोपड़ा ने फिल्म दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में शारुखान के किरदर का नाम राज रखा है जो कि बॉल्वीड के सबसे बड़े शोमा ने राज कपूर से प्रेडित था फिल्म में उनका पूरा नाम राजनात था जो कि 1973 की फिल्म बॉबी में रुशी कपूर के नाम से प्रेडित था फिल्म के एक सीन में अनुपहम खेर शारुखान को अपने दादा परम दादा की पढ़ाई में नाकाम यभी किसे सुनाते है वो दरसल अनुपहम खेर के संगे अंकल के नाम है जो की वाकई पढ़ाय में कुछ खास अच्छे नहीं थे यही वही पहली फिल्म थी जिससे मंदीरा बेदी ने बड़े परदे पर अपने अक्टिंग करियर की शुरुआत की थी फिल्म में पहली शारुखान की फेमस लेदर जैकेट उदे चोपडा ने कैलिफोनिया के बेकर्स फिल्म में हाल डेविडेंस के शोरुम में 400 डॉलर में खरी दी थी पाच्छवा है अर्मान को ये फिल्म भी मिलते मिलते रहा गई बिग बॉस फेम एक्टर अर्मान कोली को बॉलुइड का सबसे दुर्गबेशाली अभी निता माना चाता है उन्होंने जितने फिल्में की नहीं है उससे कई ज़्यादा ठुकराई है या मिलते मिलते रहा गई है जैसे की फिल्म दिवाना में शारुकान का रोल उनको मिल रहा था है लेकिन उन्होंने इंकार कर दिया उसी तरह फिल्म दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में काजोल के किरदार सिमरन के मंगेतर कुल्जित के रोल के लिए भी पहले अर्मान कोली से बात की गई थी लेकिन आडिशन वाले दिन परमित से टीबूट जीन्स और वेस्ट कोट पन कराए तो स्क्रीन टेस्ट में पास हो गई इसके बाद अर्मान की जगा परमित को फिल्म में कास्ट कर लिया गया मेंदी लगा के रखना गाने में काजल के लिए मनिश मनोतरा ने हरे रंग का सूट डिजैन किया लेकिन आदिती चोपड़ा ने कहा कि पंजबी परिवारों में लड़किया लाल मरून या गुलाबी कपड़े पहनती है इसके बाद उनके सूट का रंग बदलना पड़ा इस फिल्म का एक मशूर गाना तुझे देखा तो ये जाना सनम गुड़गाओं में शूट किया गया था जाने शारुक खान काजल स्टार फिल्म दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे की कहानी और साती जाने फिल्म से जूड़ी पाच रोचक बाते हिंदी फिल्मों की दुन्या में हर दोर में प्रेम कहानियों पर फिल्म में बनती रही है 1930 के दशक में देवदास के साथ दर्शकों की एक पीड़ी ने असफल प्रेमियों की पीड़ा महसूस की 1932 में सिनेमा के बोलने के साथ प्रेम कहानियों का त्रिकों यह खाका बन गया था जिसमें तीन चीजे होती थी प्रेमी प्रेमी का और उनकी मिलन की राह में रोड़ा अड़काने वाला तत्व आज भी बॉलुइट की प्रेम कानियों में इसे फर्मूलों का इस्तमाल होता है कभी ये तोत्वखल नायक के रूप में होता है कभी जाती, प्रदेश, उच नीच, गरीब, अमिर के रूप में है 1944 की रतन सुपर हिट थी, जिसका नायका गोविन दा वैशे समाज का था तो नायका गोरी राचपुत समाज की 1981 की एक दुजे के लिए की तमिल भाशी नायक और उत्तरभारती नायका के मिलन में भाशा की साथ प्रविश्वाद द्रोडान बन जाता है बॉबी के नायक नायका या मैंने प्यार किया के नायक प्रेम और सुवन के मिलन में अमेरी गरी भी बांदा बन जाती है और प्रेमियों को कड़े इमत्यान से गुजरना पड़ता है मुक्य धरा की निर्मातों का मानना रहा है कि प्रेमी प्रेमिका को मिलन से रोकने वाला तत्व जितना ताकत वर दिखाया जाएगा फिल्म के सफलता के मौके भी उतने जादा बनेंगे मगर 25 सल पहले 20 अक्तुंबर 1995 को रिलीज हुई दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे ने इस फर्मिलो को हाशिये पर पटक दिया यह है ऐसी प्रेम कहानी थी जिसमें नायक नायक का की मिलन को उच नीच अमिरी गरीबी प्रदेश वाद जाती या धर्म रोकते नजर नहीं आते है उसमें नायका सिमरन का पीता बल्दो सिंग परंपरावादी है तो नायक राज का पीता धरमिर मलोतरा खूले विचारों का नायक नायक को मिलने से रोकने वाला तत्वा परम परवादी पीता दिखता तो है मगर होता नहीं क्योंकि वो तो अंत में कहता है कि जा सिमरन जील अपनी जिन्दगी दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में नायक नायक को मिलने से रोकने वाला तत्वा हाला थे स्थीतिया है प्लेटफर्म पर दोड़ती नाई का गती पकड़ रही ट्रेन के दरोजे पर खड़ा नायक और सिनेमा हॉल में दम साथे बैटे दर्शक इस तरह से फिल्म में हालात अपने चरम पर पुछते हैं हालाकि इस क्लाइमेक्स से निर्देशक आदित्य चोपड़ा की पिता यस चोपड़ा नाखुष थे जिस तरह से इंगलेंड अमेरिका समेत विदेश में बसे भारतियों ने दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे को सिराको वल लिया वह हिंदी सिनेमा की दुनिया में अभूत पुर्व है यूरोब की खुब सूर्ती और पंजब की खेतों में लहराती हरियाली से लबरिश दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे ने बॉक्स ओफिस पर इत्यास रज दिया मुंबई के मराटा मंदिर में यह लगबग 22 साल तक लगातर दिखाई जाती रही इसने हिंदी फिल्मों का चेहरा मौरा बदल दिया इस फिल्म के बाद अमेरिका, इंगलंड और कनाडा में बसे पंजब्यों को ध्यान में रखकर फिल्म में और उनके गाने बनाने का चलन चल पड़ा फिल्मोंं खेत लहराने लगे और गानों में पंजबी शब्द कुड़ी और मुंडे ऐस्याम हुए कि सत्या जैसी फिल्म में मराटी परिवर से अपने यह होने वाली शादी में गवाया गया सपने में मिलती है वो कुड़ी इस फिल्म की कान जितनी दिल्चस्प है उससे ज्यादा उसको बत्तोर लीड कास्ट करना चाते थे उस वक्त तक फिल्म का नाम दब्रेवेट विल टेक दब्राइड रखा गया था लेकिन आदित्य की पीता यह चोपड़ा की दिमाग में कुछ और ही चल रहा था चुकि फिल्म रोमेंटिक थी और भार्टे दर्शकों के लिए ब पाड़ी तब जाकर उन्होंने फिल्म साइन किया वैसे यदि शारुक नहीं मानते तो आदित्य की अगली पसंद सेफली खानते लेकिन शायद किस्मत इची को कहते है इस फिल्म के जरिये शारुक खान को किंग ओफ रोमेंस का किताब मिलना था दूसरा है फिल्म का फाइन ले जाएंगे किरन खेर ने सजेस्ट किया था इस बात का जिक्र यश्राच फिल्म द्वारा पब्लिच की गई बुक आदित्य चोपडा रिल्विस दिलवाले दुलेन या ले जाएंगे मैं आदित्य चोपडा ने खूद किया उन्होंने लिखा है किरन जी को यह आइडिय 1974 में आई फिल्म चोर मचैशोर के गाने ले जाएंगे ले जाएंगे दिल्वाले दुलेने ले जाएंगे सुनकर आया था जब मैंने उनसे यह आइडिया सुना तो मुझे काफी पसंद आया और यह टाइटल FINAL हो गया वैसे टाइटल काफी लंबा था लेकिन दर्शकों को ये फिल्म इतनी पसंद आई कि लोगों ने इसको शॉर्ट में डिडील जे कहना भी शुरू कर दिया खास कर उस वक्क के युव में दिलवाले दुलन्या ले जाएंगे की जगह डिडील जे कहने का ही चलन था तिसरा है हॉल्वीट फिल्म से प्रेरित था पर्टन सीन फिल्म दिलवाले दुलन्या ले जाएंगे में शारुकान पर फिल्म आया गया मशुर पर्टन सीन एक्ध हॉलिट फिल्म से प्रेरित था साल 1993 में रिलिज्ट लीड इस्टिवर्ट की अमेरिकन फिल्म इन दा लाइन ओफ फायर के एक सीन से पर्टन सीन इस्पायड था DDLJ की स्क्रिप लिखने में आदिते चोपड़ा को केवल एक महिने का समय लगा था इसके साथ ये भारतिय सी ने ETS की ये पहली ऐसी फिल्म थी जिसने अपनी मेकिंग को भी प्रोड्यूस किया था तकनिकी तोर पर तब ये उसे बिहाइंड द सीन के नाम से जानते है आदिते सबसे बड़े शौमा ने राज कपुर से प्रिदी था फिल्म में उनका पुरा नाम राजना था जो की 1973 की healthy rookie film बोभी में रुशी कपुर के नाम से प्रिदी था फिल्म की औरशलाव किछिरू झी पड़े पर अपने एक्प्रमा की प्रम की परदाई फिल्म में पहली शारुखान की फेमस लेदर जैकेट उदे चोपडा ने कैलिफोनिया के बेकर्स फिल्म में हाल डिविडेंस के शोरूम में 400 डॉलर में खरी दी थी पाच्छवा है अर्मान को ये फिल्म भी मिलते मिलते रह गई बिग बॉस फेम एक्टर अर्मान कोली को बॉलुइड का सबसे दुर्गबेशाली अभी निता माना चाता है उन्होंने जितने फिल्में की नहीं है उससे कई ज़्यादा ठुकराई है या मिलते मिलते रह गई है जैसे कि फिल्म दिवाना में शारुकान का रोल उनको मिल रहा था है लेकिन उन्होंने इंकार कर दिया उसी तरह फिल्म दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में काजोल के किरदार सिमरन के मंगेतर कुल्जित के रोल के लिए भी पहले अर्मान कोली से बात की गई थी लेकिन आडिशन वाले दिन परमित से टीबूट जीन्स और वेस्ट कोट पन कराए तो स्क्रीन टेस्ट में पास हो गई इसके बाद अर्मान की जगा परमित को फिल्म में कास्ट कर लिया गया मेंदी लगा के रखना गाने में काजल के लिए मनिश मनोतरा ने हरे रंग का सूट डिजैन किया लेकिन आदिती चोपड़ा ने कहा कि पंजबी परिवारों में लड़किया लाल मरून या गुलाबी कपड़े पहनती है इसके बाद उनके सूट का रंग बदलना पड़ा इस फिल्म का एक मशूर गाना तुझे देखा तो ये जाना सनम गुड़गाओं में शूट किया गया था जाने शारुक खान काजल स्टार फिल्म दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे की कहानी और साती जाने फिल्म से जूड़ी पाच रोचक बाते हिंदी फिल्मों की दुन्या में हर दोर में प्रेम कहानियों पर फिल्म में बनती रही है 1930 के दशक में देवदास के साथ दर्शकों की एक पीड़ी ने असफल प्रेमियों की पीड़ा महसूस की 1932 में सिनेमा के बोलने के साथी प्रेम कहानियों का त्रिकों यह खाका बन गया था जिसमें तीन चीजे होती थी प्रेमी प्रेमी का और उनकी मिलन की राह में रोड़ा अड़काने वाला तत्व आज भी बॉलुइट की प्रेम कानियों में इसे फर्मूलों का इस्तमाल होता है कभी ये तोत्वखल नायक के रूप में होता है कभी जाती, प्रदेश, उच नीच, गरीब, अमिर के रूप में है 1944 की रतन सुपर हिट थी, जिसका नायका गोविन दा वैशे समाज का था तो नायका गोरी राचबुत समाज की 1981 की एक दुजे के लिए की तमिल भाशी नायक और उत्तरभारती नायका के मिलन में भाशा की साथ प्रविश्वाद द्रोडान बन जाता है बॉबी के नायक नायका या मैंने प्यार किया के नायक प्रेम और सुवन की मिलन में अमेरी गरी भी बांदा बन जाती है और प्रेमियों को कड़े इमत्यान से गुजरना पड़ता है मुक्य धरा की निर्मातों का मानना रहा है कि प्रेमी प्रेमिका को मिलन से रोकने वाला तत्व जितना ताकत वर दिखाया जाएगा फिल्म के सफलता के मौके भी उतने जादा बनेंगे मगर 25 सल पहले 20 अक्तुंबर 1995 को रिलीज हुई दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे ने इस फर्मिलो को हाशिये पर पटक दिया यह है ऐसी प्रेम कानी थी जिसमें नायक नायक का की मिलन को उच नीच अमिरी गरीबी प्रदेशवाद जाती या धर्म रोकते नजर नहीं आते है क्योंकि वो तो अंत में कहता है कि जा सिमरन जील अपनी जिंदगी दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में नायक नायक को मिलने से रोकने वाला तत्वा हालाते स्थीतिया है प्लेटफर्म पर दोड़ती नाई का गती पकड़ रही ट्रेन के दरोजे पर खड़ा नायक और सिनेमा हॉल में दम साथे बैटे दर्शक इस तरह से फिल्म में हालात अपने चरम पर पुछते हैं हालाकि इस क्लाइमेक्स से निर्देशक आदित्य चोपड़ा की पिता यस चोपड़ा नाखुष थे जिस तरह से इंगलेंड अमेरिका समेत विदेश में बसे भारतियों ने दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे को सिराको वल लिया वह हिंदी सिनेमा की दुनिया में अभूत पुर्व है यूरोब की खुब सूर्ती और पंजब की खेतों में लहराती हरियाली से लबरिश दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे ने बॉक्स ओफिस पर इत्यास रच दिया मुंबई के मराटा मंदिर में यह लगबग 22 साल तक लगातर दिखाई जाती रही इसने हिंदी फिल्मों का चैरा मौरा बदल दिया इस फिल्म के बाद अमेरिका इंगलंड और कनाडा में बसे पंजबियों को ध्यान में रखकर फिल्म में और उनके गाने बनाने का चलन चल पड़ा फिल्मों में सरसों की खेत लहराने लगया और गानों में पंजबी शब्त कुडी और खास मोगे पर आईए चानते फिल्म से जूड़ी 10 खास बातों के बारे में पहला है फिल्म के लिए पहली पसंद नहीं थे शारूक, फिल्म दिल वाले दुलनिय ले जाएंगे के सबसे बड़े और लीड रोल के लिए शारूक अन पहली पसंद नहीं थे, डारेक्टर आदित चोपड़ा इस फिल्म में टॉम क्रूस को बत्तोर लीड कास्ट करना चाते थे, उस वक्त तक फिल्म का नाम दब्रेवेट विल टेक दब्राइड रखा गया था, लेकिन आदिती की पीता ये चोपड़ा की दिमाग में कुछ और ही चल रहा था, चुकि फिल्म रोमेंटिक और भारते दर्शकों के लिए बनाई जानी थी, इसलिए वो चाते थे कि टॉम की जगा शारुक को कास्ट किया जाए, काफी समझाने के बाद आदित्य पीता की बात मान गये, लेकिन जब ये रोल शारुक को आफर किया गया, तो उन्होंने भी इतनी आसानी इसे स्विकार नहीं किया, इसके लिए आदित्य चोपड़ा को शारुक के साथ चार बार मिटिंग करनी पड़ी, तब जाकर उन्होंने फिल्म साइन किया, वैसे जदि शारुक नहीं मानते तो आदित्य की अगली पसंद सेफली खानते, लेकिन शायद किस्मत इसी को कहते है, इस फिल्म क जरिये शारुक खान को King of Romance का किताब मिलना था, दूसरा है फिल्म का final title किरन खेर ने दिया, फिल्म का नाम पहले The Brave and Will Take The Bride रखा गया था, लेकिन अपने जमानी की मशुर अदाकर किरन खेर को ये नम सही नहीं लग रहा था, उन्होंने आदित्य चोपड़ा सही से बदलन ले जाएंगे मैं आदित चोपड़ा ने खूद किया, उन्होंने लिखा है किरन जी को ये idea 1974 में आई फिल्म चोर मचाईशोर के गाने ले जाएंगे, ले जाएंगे, दिलवाले दूलनिया ले जाएंगे सुनकर आया था, जब मैंने उनसे ये idea सुना तो मुझे काफी पसं दाई की लोगों ने इसको शौर्ट में डिडील जे कहना भी शुरू कर दिया, खास कर उस वक्क के युवाव में दिलवाले दूलनिया ले जाएंगे की जगह, डिडील जे कहने का ही चलन था, तिसरा है हॉल्वीड फिल्म से प्रेरित था, पर्टन सीन, फिल्म दिलवाले पिर्दिशक आदिते चोपड़ा ने जब ये फिल्म देखी तो इंस्टुट का उन्हें वो सीन याद रहा गया जिसमें एक एक्टर की गल्फेंट जा रही होती है, और वो उसे टन होने के लिए कहते है, बाद में डिडील जे में उन्होंने इसी सीन से इंस्पार होकर रा चाइन दसीन के नाम से जानते है, आदिते चोपड़े के छोटे भाई उदे चोपड़ा फिल्म में उनके असिस्टन थे, जिने मेकिंग रेकॉर्ड करने के जिम्मेदारी मिली थी, चोथा है शारुक खान के किरदर के नाम की कहानी, आदिते चोपड़ा ने फिल्म दिलव सुनाते है, वो दरसल अनुपरम खेर के संगे अंकल के नाम है, जो की वाकई पड़ाय में कुछ खास अच्छे नहीं थे, यही वही पहली फिल्म थी जिससे मंदीरा बेदी ने बड़े परदे पर अपने अक्टिंग करियर की शुरुआत की थी, फिल्म में पहली शारुख फिल्म थी नहीं है, उससे कई जाधा ठुक रही है, या मिलते मिलते रह गई है, जैसे कि फिल्म दिवाना में शारुकान का रोल उनको मिल रहा था, लेकिन उननोंने इंकार कर दिया, उसी तरह फिल्म दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में काजोल के 속asında किर्दार सिमरन के मंगेतर कुलजित के रोल के लिए भी पहले अर्मान कोली से बात की गई थी लेकिन ओडिशन वाले दिन परमित से टीबूट जीन्स और वेस्ट कोट पन कर आए तो स्क्रीन टेस्ट में पास हो गई इसके बाद अर्मान की जगा परमित को फिल्म में कास्ट कर लिया गया मेंदी लगा के रखना गाने में काजल के लिए मनिश मनोतरा ने हरे रंग का सूट डिजैन किया लेकिन अधिति छोप्रा ने कहा कि पंजबी परिवारों में लड़किया लाल मरून या गुलाबी कपड़े पहनती है इसके बाद उनके सूट का रंग बदलना पड़ा इस फिल्म का एक मशूर गाना तुझे देखा तो ये जाना सानम गुड़गाओं में शूट किया गया था कि अपने सारी फैंस के सांगे परफॉम करना काम करना मुज़ ऐसा लगता है कि 31st बहत लोग बाडी करते लेकिन हम लोग काम कर के भी बाडी कर रहे है और अवितने सारी फैंस के साँ इतना सारा प्यार मिल रहा है विफेरी नगा ने अगए घा रखेरी आप नोगे आप ने दोग पारे हैं और एंड़ रहे हैं आज कोश्ड़क के बारे में बदाना चाहँ के दोनों बहुत अच्छे लग रहे हैं यार बिलिंग है यार एक्तम चमक दमग है 31st है तो मैं देविना ने काफी तोड़ टाइम निगाला क्योंकि नॉमली 31st को हम थोड़ा सी इसली लेते है और हम कपडे खुद हमने सलेक्ट किये और हमें चाहिए था कि जब दूर से भी खड़े है तो लोग हमें देख पाए तो यार चिला रहते है यार चिला रहते है यार चिला रहते है यार चाहिए बहुत अच्छा लग रहा है I mean actually the thing is time के बात कर रहे है live audience के लिए I mean televised event पीच में किया लेकिन this is for the live audience और live audience में लोगों का र्याक्शन पता चलता है सामने खड़े होके इस नौट की आप में कर दिया camera के सामने जब टेलिकास होगा लोगों ने घर पे देखा पोड़ो डाला and it is really feeling very nice आप क्या कहना चाहोगे गुपीश जितना कहे उतना था में दो साल के बाद हम लोग परफॉर्म कर रहे हैं और यह साल को हम अलविदा कह रहे हैं यह साल मेरे और देबिना के लाइफ का बहुत यादगार साल रहेगा इन फैक जिंदीकी भर यह साल हम याद रखेंगे हमारी दो बेबीज आई हैं और इस ते जादे खुशे क्या हो सती है हम दोनों परफॉर्म कर रहे हैं लेकिन हमारा थिहान हमारे बेबीज पर है हम बहुत चाहते हैं कि हम दोनों बेबीज को यहाँ पर लाइए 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 परफॉर्म करेंगे वो हमारे साथ रहेंगे कुछ प्लानिंग है? New Year, like after party, something, anywhere on a trip? We have a fantastic plan actually. Yeah, that will come true, not now. जाद ही हमने हाली में जो photo shoot देखा था, the Christmas related, सब ही बहुत पसंद कर रहे थे, social media पर, क्या कुछ प्लानिंग आप करते हैं? क्या हमेशा सब्लाग में भी कुछ ना पुछ क्रिएटिविटी देखने हैं? Actually, मुझे लगता है मैं नहीं सारी लड़किव को शौपिग करना बहुत पसंद है, अब बच्चो के साइस के कपड़े फर Christmas तो पिर मैं जगा दो अलग अलग साइस के भी हैं, तो फिर मुझे लगा वाइन लगा नौट तो यह प्लान था पस उन तोनों का फोटोशूट करेंगे, लेकिन उस दिन हमारा भी कुछ था, तो हम भी रेटी हुए थे, तो चारोकाई फोटोशूट हो गया, और वो फोटो जो लोगों को पसंद आया, वो हमारे गार पर भी फ्रेम होके लगेगा. नए साल में क्या कुछ शर्प्राइज आप देंगे 2023? रूष्ण P meu यहसरण नगों आध जो साल हो बीकाफ बीकाफ नगए जालिग प्रूप्जढून अटी बोनल्ले नगों कर दो-स साल कंगे दे नहीं आटाएज जह नगों ल sf़ैर धानिया विए और रहा नहीं अगे हुए जो आटा ब नूप में झाय बढए है, तुरी आप लोगों को लगता है कि हम लोग आराम से पॉपरम करते हैं, अंदर दे पूरा चिला हुआ है थोड़ा भी ऐसा दर्द महसूस नहीं होदा, फैंस के लिए, मुझे लगता है कि मेरे लिए मेरे बगवान है मैं जब देखा मैं जब देखा मैं जब मारना है क्योंकि मुझे ऐसा हमेशा लगता है कि मैं अपने फैंस, अपने ओडियंस के पास जित्मन असदी कास हूँ और वहाँ पे बच्चे दे तो मैं मैं जब मारके गया और बच्चों से मिल रहा था और खड़े के दान्स कर रहा जोटबड लग जाती छोटी-पोडी चीजे है तो इतना ध्यान नी देता है आप दोनों के अंदास में नहीं साल की शुप कामना है सब ही रशकों को दिपीना है और गूर्मीट की तरफ से एपी न्यू यार था था जू यार था है अपी न्यू यू यार था था बाई है स्युक्तल में उच्छे भएगे। अफिद रहा हूं। अच्छा रहा है, बब्लेसे रहा है। पॉर्ट सुभव्वावश थैंडी ना। पॉर्ट सुभववावश डीक राइस थैंडी बाइस सुभाई। झेल जाफै छिला मिलता है थाइ थेला दॉखाइ थह जिलाया थाँच व Also तेह दूसरर वेडित थार जर्याइग एंडश्ये इस्वी प покупता आवडिर्या जोलो ही झालन ने शुष्वेडरी से यदिनी मनलतते हैं जिली अबी तो मेना मेकप भी आता है इसी तीज़ नया साल रहा है जिसी तीज़ प्लानिग के लिए यज़ प्लाणिग दूट रहा है जाद लिए आप लिए ही तो आज हम लोग सब लोग है यहां पर Christmas भी आहा है तो इस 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 तरह है किस तरह आप Christmas बनाने एंगी Christmas हमेशा मुझे मुझे मेरी मेरी मैंजर हो वो मुझे हमेशा हर साल Christmas tree लाग देती जा है So it's like a ritual So aaj मेरी शूट बाद मेरी जाहोंगी बंद्रा Christmas shopping करोंगी And then घर में अच्छ से देकॉर करोंगी इस बाद तो मतलब बहुत ही सारे रीजन्स अवा इस अवाइब करने के लिए तो तो फेस्टिविल्स तो अच्छे से अच्छे से अच्छे मेरी से अच्छे अच्छे राद बच्छ मेरी से लिए तो बिलकुल Christmas I think Christmas was that time इतना भी वह कल्चर के बार में पता नहीं था पर हमेशा हमनो बहुत प्रभावबत थे कहां Santa Claus, Trees, Decorate कर वी तो पापने हमेशा वह एक चोटा समाहोन हम प्रेट करते थे जरूर अच्छे मेरी से अच्छे मेरी से अच्छे मेरी से प्रातना करते हूं कि मेरे आगे के जितने साल है चापने हमेर हमेरी से जितने से हिसे चापने हमेरी से मेरी से जड़े हमेशा तर नहीं करते है Big Boss कर गएबत बार कर आगेबत बीवारी और सम्ष्ण प्रभावशा करें ऐब तो अब अबदी निकल जिए ईयाना तो क्या ही बच्छा इ कोई यह दोने करते हैं यहाँ, तीन दता, आमित के साथ बहुत शूसी हुआ, यहाँ उड़्स आपर उर्सुनी आपट चल्ग आपः तूसी हुआ एकुष जाया चालग दले लिए था निए आप değer रहते हैं कर दोकिषो, I don't think so is doing that well, फिछले साल तक झाल मुझे नहीं लगता बिग बॉज को निया साल रहे है एक सब्टान को च्च मेरों ने नहीं प्रॉज्टें को काया है? पास्मी बहुत अमेजन प्रॉज्ट से लोग अगरन है जो जानले सी स्टार्ट रहे हैं जी इस बार तो अभाय को IMDb ने टॉप 10 रेटिंग दी है तॉप 10 वन फोट वाच्ट, फेवरिट ने टॉप 10 वेब सीरिस तो I was very happy with that I think that's a good achievement तो अभाय के बाद जो प्रोजेक्ट होगा मैं जाती हूं के वो उतना ही वेटे जो गारेक्टर को क्योंके अगर इस कहानी अची है तो आगे तक जाती ही जाती है So I think that's what I'm waiting for but 2023 looks amazing Thank you ma'am, जाते जाते, क्या सुप काम नहें देना चाओगे नेसान? आप सब को परे तो मेडिया वालब को, Happy New Year, Merry Christmas and then everybody guys thank you so much for always supporting me, always being there for me and we are gonna come up with many things but then before that just sit tight pray that the year has ended well for everybody and just wish luck for the new year Thank you Thank you Nice look Nice look ठीवे जी नाइश्छूप। वाजन ये थीच भूं थे खिन जो तो तो में आइड निए शर्थ कर लें जो जबादेशना आक थे किस तरह से प्रमोशन प्रमोशन तो में को कभी भी गाने का प्रमोशन जासे पर लगजा है, तो अबस मज़े कर दें, गाना बहार आए, फुल्षेट प्रेंग्स को बुला के, इंट्रुएंस को बुला के, मस्की मज़ा चलता है, बौत भज़े सुद्धी तो दें लोगों के तरह से क्या कि क्या रिपे तुक रहा है? अबहे तक, अबहे तक बनाना क्या चिक क्या रहा है? नहीं, मैंने तो काउंट नहीं किया पर मैंने आज अकेले ने आईकेस 20-30 को मनाई दिये पिछले दो घंडे और आप लोग के साथ भी बनाना है मुझे कब बनाओ भी बनाओ इसके अलावा मैं जाना चाहूँगा फिल्म अपनी जो इंडिस्ट्री जगत से किसे कॉंपलिमें किया अगर आपके कुछ दोस्ते है अहां, बिल्कुल, काफी लोग ने कॉंपलिमें किया है, इस्पेशली मेरे कोस्टाथ हमेशा ध्यान रखें किया नेक्स पोजेक्ट किया रहा है, कल रंडजे सर्व का पॉल आया था, तन तन उच्वर्वानी का पॉल आया है, तन अल ग गभी मेरे कोमिळा काते से थे अहां मैं किया थे सप अच्छाएं किया रहा है, और इन शर यृरर्ण किया चच्वर्स, पालाएटिय. कि अमद्स नहीं करने कि अदिए टू कि यूद्स मिर्पोटी दाली लगा कि रूमाल गले मेचा रूमाला गले में डाल गे दूआ जानाँ आवेट करू लगा मैं चेवी बाली मिपस्टिक लगा कि अरे तब से खड़ी हूँ र्वज़ पर जाजय। वारा किया शथा बाभू भी अन्यों देख वादिया नियुक्त था चाहिए यार इसके अलाव भी बोल देख पारे हो यार कल यह तो तुम लों का इतना मदला मेंने बोला पता है कितनी पैशिंग होने ट्विटर पे आप लोगी वैसे मालब क्योंकि मैं सब कुछ जैसे बोल देती है यसे फ्लो में पर फिर कोई बात नहीं आप लोग खिले केक लाइए और यार यार तोड़ा तोड़ा तोड़ सेरा है डोगेए एक्सा सेरा है कि यार कई आप नहीं आप लकavors मेरि विज से बोरिंग मैंने यह कट करें है चो तरह वो ओक पर दोगने हम झांदुन कर दो हम झार वह परस बरस बद्सक्रों का बुत भुल लकार साथा या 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 यहा जो साथ में कारें? साथ में साथ में पारोज जब एक साथ में कीच करता है ले पिशे जहाओ पारोज बड़े जीर का देम बड़े कल बड़े करण जा शेख की पिजए में पर आप सब्सक्राइब आप बीज़ है डहीं थींद करच आप जी बीज़ तो सबस्ताव अधिए जीज़ा में वरसम पड़ोतों लिए जीज़ा को पॉदो छेहीं इसकों पॉदो छोड़ा जार शुड़ा चाल, आप टूरा है, नहीं ततंड है, जा आप करें फ़क्तर शाब बीए, जाओ. एक इसनकों हो ओ किया क्टेंज बीए, इसनकों चाल दीम, ज़दीज दागे, साथ. यह वेच्पने, प्रियक्ते प्रिया प्राइख्टी इसले पंडे ऌनकी यह, प्हुट संक्रमाइए तरही यह लिए . जाने शारूक खान काजल स्टार फिल्म दिल वाले दुलनिया ले जाएंगे की कहानी और साती जाने फिल्म से जूड़ी पाच रोचक बाते हिंदी फिल्मों की दुन्या में हर दोर में प्रेम कहानियों पर फिल्म में बनती रही है 1930 के दरशक में देवदास के साथ दरशकों की एक पीडी ने असफल प्रेमियों की पीडा मसुस की 1932 में सिनेमा के बोलने के साथ प्रेम कहानियों का थरीकोल या खाका बन गया था जिसमें तीन चीजे होती थी प्रेमी प्रेमी का और उनकी मिलन की रामे रोड़ा अड़काने वाला तत्व आज भी बॉलूइड की प्रेम कानियों में इसे फर्मूलों का इस्तमाल होता है कभी ये तत्वखल नयक के रूप में होता है कभी जाती प्रदेश उच नीच गरीब अमिर के रूप में है 1944 की रतन सुपर हिट थी जिसका नायका गोविंदा वैश्य समाच का था तो नायका गोरी राचबुद समाच की 1981 की एक दुझे के लिए की तमिल भाषी नायक और उत्तर भारती नायका के मिलन में भाषा के साथ प्रविश्वाद दुरोडान बन जाता है बॉबी के नायक नायक या मैंने प्यार किया के नायक प्रेम और सुवन के मिलन में अमिरी गरीबी बांदा बन जाती है और प्रेमियों को कड़े इम्तियम से गुजरना पड़ता है मुक्किधारा की निर्मातों का मानना रहा है कि प्रेमी प्रेमिका को मिलन से रोकने वाला तत्व जितना ताकत वर दिखाया जाएगा फिल्म के सफलता के मौके भी उतने जाधा बनेंगे मगर 25 सल पहले 20 अक्तुंबर 1995 को रिलीज हुई दिलवाले दुलनिया ले जाएगे ने इस फ्रेमिलों को हाशिये पर पटक दिया यह है ऐसी प्रेम काहानी थी जिसमें नायक नायक का की मिलन को उच नीच अमिरी गरीबी प्रदेश वाद जाती या धर्म रोकते नजर नहीं आते है उसमें नायका सिमरन का पीता बल्दो सिंग परंपरावादी है तो नायक राज का पीता धरमीर मलोतरा खुले विचारों का नायक नायक को मिलने से रोकने वाला तत्वा परम परवादी पिता दिखता तो है मगर होता नहीं क्योंकि वह तो अंत में कहता है कि जा सिमरन जील अपनी जिन्दगी दिल वाले दुलनिया ले जाएंगे में नायक नायक को मिलने से रोकने वाला तत्वा हाला थे स्थितिया है प्लेटफॉर्म पर दोड़ती नाई का गती पकड़ रही ट्रेन के दोरजे पर खड़ा नायक और सिनेमा हॉल में दम साथे बैटे दर्शक इस तरह से फिल्म में हालात अपने चरम पर पुछते हैं हालाकि इस क्लाइमेक्स से निर्देशक आदित्य चोपडा की पिता यस चोपडा नाखुश थे जिस तरह से इंगलेंड अमेरिका समेत विदेश में बसे भारतियों ने दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे को सीराको वल लिया वह हिंदी सिनेमा की दुनिया में अभूत पु जब यो को धान में रखकर फिल्म में और उनके गाने बनाने का चलन चल पड़ा फिल्मों में सरसों की खेट लहराने लगे और गानों में पंजबी शब्द कुडी और मुंडे ऐसे आम हुए कि सथ्या जैसी फिल्म में मराटी परिवर से अपने यहां होने वाली शादी मे गवाया गया सपने में मिलती है ओ कुड़ी इस फिल्म की कहाने जितनी दिल्चस्प है उससे जाधा रोचक इसकी शूटिंग से जूड़े किस्से है इस खास मोगे पर आईए चांते फिल्म से जूड़ी दस खास बातों के बारे में पहला है फिल्म के लिए पहली पसंद नह लेकिन आदित्य के पीता ये चोपड़ा की दिमाग में कुछ और ही चल रहा था चुकि फिल्म रोमेंटिक थी और भाट्य दर्शकों के लिए बनाए जानी थी इसलिए वो चाते थी कि टॉम की जगा शारुक को कास्ट किया जाए काफी समझाने के बाद आदित्य पीता की सेफली खानते लेकिन शायद किस्मत इची को कहते है इस फिल्म के जरिये शारुक खान को किंग ओफ रोमेंस का किताब मिलना था दूसरा है फिल्म का फाइनल टाइटल किरन खेर ने दिया फिल्म का नाम पहले दब्रेवेट विल टेक दब्राइट रखा गया था लेकिन अ सही नहीं लग रहा था उन्होंने आदित्य चोपड़ा सही से बदलने की बात कहीं तो उन्होंने सुझाओ मांग दिया इसके बाद फिल्म का टाइटल दिल्वाले दुलनिया ले जाएंगे किरन खेर ने सजेस्ट किया था इस बात का जिक्र यश्रास फिल्म द्वारा तो मुझे काफी पसंद आया और यह टाइटल फाइनल हो गया वैसे टाइटल काफी लंबा था लेकिन दर्शकों को यह फिल्म इतनी पसंद आई कि लोगों ने इसको शौट में डिडील जे कहना भी शुरू कर दिया खास कर उस वक्त के यूव में दिलवाले दुलनिया ल इस पाइट था फिल्म के निर्मा निर्दिशक आदिते चोपड़ा ने जब यह फिल्म देखी तो इंस्टुट का उन्हें वह सीन याद रहा गया जिसमें एक एक्टर की गल्फेंट जा रही होती है और वह उसे टन होने के लिए कहते है बाद में डिडील जमें उन्होंने इसी सीन से इंस्पायर होकर राज सिमरन पर पलट सीन क्रियेट कर दिया बताया जाता है कि डिडील जे की स्क्रिप्ट लिखने में आदिते चोपड़ा को केवल एक महिने का समय लगा था इसके साथ ये भारतिय सीन एटीस की यह पहली ऐसी फिल्म थी जिसने अपनी को भी प्रोड्यूस किया था तकनिकी तोर पर तब ये उसे बिहाइंड सीन के नाम से जानते है आदिते चोपड़े के चोटे बाए उदे चोपड़ा फिल्म में उनके असिस्टन थे जिने मेकिंग रेकॉर्ड करने के जिम्मेदारी मिली थी चौता है शारुकान के किरदर के नाम की कहानी आदिते चोपड़ा ने फिल्म दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में शारुकान के किरदर का नाम राज रखा है जो कि बॉल्वीड की सबसे बड़े शोमा ने राज कपूर से प्रिडित था फिल्म में उनका पूरा नाम राज ना था जो कि 1973 की फिल्म ब बेदी ने बड़े परदे पर अपने अक्टिंग करियर की शुरुआत की थी फिल्म में पहली शारुकान की फेमस लेदर जैकेट उदे चोपड़ा ने कैलिफोनिया के बेकर्स फिल्म में हाल डेविडेंस के शोरूम में 400 डॉलर में खरी दी थी पाच्छवा है अर्मान को ये फिल्म भी मिलते मिलते रह गई बीग बॉस फेम अक्टर अर्मान कोली को बॉलुड का सबसे दुरगora शारी अभी निता माना चाता है उन्होंने जितने फिल्म में की नहीं है उससे कई जादा ठुक रही है या मिलते मिलते रह गई है जैसे कि फिल्म दिवाना में शारुकान का रोल उनको मिल रहा था है लेकिन उन्होंने इंकार कर दिया उसी तरह फिल्म दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में काजुल के किरदार सिम्रन के मंगे तरकुल जित के रोल के लिए भी पहले अर्मान कोली से बात की गई थी लेकिन आडिशन वाले दिन परमित से टीबूट जीन्स और वेस्ट कोट पन कराए तो स्क्रिन टेस्ट में पास हो गई इसके बाद अर्मान की जगा परमित को फिल्म में कास्ट कर लिया गया मेंधी लगा के रखना गाने में काजल के लिए मनिश मनोतरा ने हरे रंग का सूट डिजैन किया लेकिन आदिती चोपड़ा ने कहा कि पंजबी परिवारों में लड़किया लाल मरून या गुलाबी कपड़े पहनती है इसके बाद उनके सूट का रंग बदलना पड़ा इस फिल्म का एक मशूर गाना तुझे देखा तो ये जाना सनम गुड़गाओं में शूट किया गया था जाने शारुक खान काजल स्टार फिल्म दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे की कहानी और साती जाने फिल्म से जूड़ी पाच रोचक बाते हिंदी फिल्मों की दुनिया में हर दौर में प्रेम कहानियों पर फिल्म में बनती रही है 1930 के दर्शक में देउदास की साथ दर्शकों की एक पीडी ने असफल प्रेमियों की पीड़ा मशूस की 1932 में सिनेमा के बोलने के साथी प्रेम कहानियों का त्रीकों यह खाका बन गया था जिसमें तीन चीजे होती थी प्रेमी प्रेमी का और उनकी मिलन की रामे रोडा अड़काने वाला तत्व आज भी बॉलूइट की प्रेम काहानियों में इसे फर्मूलों का इस्तमाल होता है कभी ये तोत्वखल नायक के रूप में होता है कभी जाती, प्रदेश, उच नीच, गरीब, अमिर के रूप में है 1944 की रतन सुपर हिट ती, जिसका नायका गोविन्दा वैश्य समाज का था तो नायका गोरी राचबुत समाज की 1981 की एक दुझे के लिए की तमिल भाशी नायक और उत्तरभारती नायका के मिलन में भाशा की साथ प्रविश्वाद दुरोडान बन जाता है बॉबी के नायक नायका या मैंने प्यार किया के नायक प्रेम और सुमन के मिलन में अमेरी गरीबी बांदा बन जाती है और प्रेमियों को कड़े इमत्यान से गुजरना पड़ता है मुक्की धरा की निर्मातों का मानना रहा है कि प्रेमी प्रेमी का को मिलन से रोकने वाला तत्व जितना ताकत वर दिखाया जाएगा फिल्म के सफलता के मौके भी उतने जादा बनेंगे मगर 25 सल पहले 20 अक्तुंबर 1995 को रिलीज हुई दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे ने इस फर्मिलों को हाशिये पर पटक दिया यह है ऐसी प्रेम काहानी थी जिसमें नायक नायक का की मिलन को उच नीच अमिरी गरीबी प्रदेश वाद जाती या धर्म रोकते नजर नहीं आते है उसमें नायका सिमरन का पीता बल्दो सिंग परंपरावादी है तो नायक राज का पीता धरमीर मलोतरा खुले विचारों का नायक नायक को मिलने से रोकने वाला तत्वा परम परवादी पिता दिखता तो है मगर होता नहीं क्योंकि वह तो अंत में कहता है कि जा सिमरन जील अपनी जिन्दगी दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में नायक नायक को मिलने से रोकने वाला तत्वा हाला थे स्तीतिया है प्लेटफॉर्म पर दोड़ती नाई का गती पकड़ रही ट्रेन के दोरजे पर खड़ा नायक और सिनेमा हॉल में दम साथे बैटे दर्शक इस तरह से फिल्म में हालात अपने चरम पर पुछते हैं हालाकि इस क्लाइमेक्स से निर्देशक आदित्य चोपडा की पिता यस चोपडा नाखुश थे जिस तरह से इंगलेंड अमेरिका समेत विदेश में बसे भारतियों ने दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे को सीराको वल लिया वह हिंदी सिनेमा की दुनिया में अभूत पु पन्जब्यों को ध्यान में रखकर फिल्म में और उनके गाने बनाने का चलन चल पड़ा फिल्मों में सरसो की खेत लहराने लगया और गानों में पंजबी शब्त कुड़ी और मुंडे ऐसे आम हुए कि सत्या जैसी फिल्म में मराटी परिवर से अपने यह होने वाली कि सबसे बड़े और लीड रोल के लिए शारुकान पहली पसंद नहीं थे डिरेक्टर आदित्य चोपड़ा इस फिल्म में टॉम क्रूस को बत्तोर लीड कास्ट करना चाते थे उस वक तक फिल्म का नाम दब्रेवेट विल टेक दब्राइड रखा गया था लेकिन आदित्य क पीता ये चोपड़ा की दिमाग में कुछ और ही चल रहा था चुकि फिल्म रोमेंटिक थी और भाट्य दर्शकों के लिए बनाए जानी थी इसलिए वो चाते थे कि टॉम की जगा शारुक को कास्ट किया जाए काफी समझाने के बाद आदित्य पीता की बात मान गए लेकि शायद किस्मत इची को कहते है इस फिल्म के जरिये शारुक खान को किंग ओफ रोमेंस का किताब मिलना था दूसरा है फिल्म का फाइनल टाइटल किरन खेर ने दिया फिल्म का नाम पहले दब्रेवेट विल टेक दब्राइट रखा गया था लेकिन अपने जमानी की मशुर अधाकर किरन खेर को ये नाम सही नहीं लग रहा था उन्होंने आदित्य चोपड़ा सही से बदलने की बात कहीं तो उन्होंने सुझाओ मांग दिया इसके बाद फिल्म का टाइटल दिल्वाले दुलनिया ले जाएंगे किरन खेर ने सजेस्ट किया था इस बात का जिक्र ये शराज फिल्म द्वारा पब्लिश की गई बुक आदित्य चोपड़ा रिल्विस दिल्वाले दुलनिया ले जाएंगे मैं आदित्य चोपड़ा ने खूद किया उन्होंने लिखा है किरन जी को यह आइडिया 1974 में आई फिल्म चोर मचाई शोर के गाने ले जाएंगे दिल्वाले दुलनिया ले जाएंगे सुनकर आया था जब मैंने उनसे यह आइडिया सुना तो मुझे काफी पसंद आया और यह टाइटल फाइनल हो गया वैसे टाइटल काफी लंबा था लेकिन दर्शकों को यह फिल्म इतनी पसंद आई कि लोगों ने इसको शोर्ट में डिडीएलजी कहना भी शुरू कर दिया खासकर उस वक कि योआव में दिल्वाले दुलनिया ले जाएंगे की जगह डिडीएलजी कहने का ही चलन था तिसरा है Hollywood फिल्म से प्रिरित था पल्टन सीन फिल्म दिल्वाले दुलनिय ले जाएंगे में शारुकान पर फिल्म आया गया मशूर पल्टन सीन एक Hollywood फिल्म से प्रिरित था साल 1993 में रिलीज क्रीड George की American film In the Line of Fire के एक सीन से पल्टन सीन इस्पाइट था फिल्म की निर्मान निर्दिशक आदिते चोपड़ा ने जब ये फिल्म देखी तो इंस्टुट का उन्हें वो सीन याद रहा गया जिसमें एक एक एक्टर की गल्फेंट जा रही होती है और वो उसे टन होने के लिए कहते है बाद में DDLG में उन्होंने इसी सीन से इंस्पा को भी प्रोड्यूस किया था तकनिकी तोर पर तब ये उसे बिहाइंड दसीन के नाम से जानते है आदिते चोपड़े के चोटे बाई उदे चोपड़ा फिल्म में उनके असिस्टन थे जिने मेकिंग रेकॉर्ड करने के जिम्मेदारी मिली थी चौता है शारुकान के वाले दुलन्य ले जाएंगे में शारुकान के किदर का नाम राज रखा है जो कि बॉलीड की सबसे बड़े शोमा ने राज कपूर से प्रेडित था फिल्म में उनका पूरा नाम राज ना था जो की 1973 की फिल्म बॉबी में रुशी कपूर के नाम से प्रेडित था फिल्म क वही पहली फिल्म थी जिससे मंदीरा बेदी ने बड़े परदे पर अपने एक्टिंग करियर की शुरुआत की थी फिल्म में पहली शारू खान की फेमस लेदर जैकेट उदे चोपडा ने कैलिफोनिया के बेकर्स फिल्म में हाल डेविडेंस के शोरूम में 400 डॉलर में खरी गई है जैसे कि फिल्म दिवाना में शारू कान का रोल उनको मिल रहा था लेकिन उन्होंने इंकार कर दिया उसी तरह फिल्म दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे मैं काजोल के किरदार सिम्रन के मंगेतर कुलजित के रोल के लिए भी पहले अर्मान कोली से बात की गई थी लेकिन आडिशन वाले दिन परमित से टीबूट जीन्स और वेस्ट कोट पन कराए तो स्क्रिन टेस्ट में पास हो गई, इसके बाद अर्मान की जगा परमित को फिल्म में कास्ट कर लिया गया, मेंधी लगा के रखना, गाने में काजल के लिए मनिश मनोतरा ने हरे रंग का स इसके बाद उनके सूट का रंग बदलना पड़ा, इस फिल्म का एक मशूर गाना तूझे देखा तो ये जाना सनम गुड़गाओं में शूट किया गया था